Good evening everyone. So guys welcome back once again. आज से हम जीएसटी सेशन स्टार्ट करने वाले हैं। सो गाइज फटाफट आ जाओ लाइव, एक मिनट में लिंक शेयर करता हूँ। ओके, सबको लेक्चर आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे। लिंक मैं एक बार फटाफट स्टूडेंट से शेयर करता हूँ, फटाफट आप आ जाओ live. So guys goods and service tax के आज से लेक्चर स्टार्ट हो रहे हैं, सो ये आपने ध्यान में रखना है। ओके गाइज, सो आ जाओ फटाफट, जो भी क्वेरीज है हम डिस्कस करेंगे। ओके, मैं एक बार लिंक शेयर करता हूं सबको ताकि सब ये लेक्चर अटेंड कर पाए। चलिए जी, गुड इवनिंग एवरीवन। चलो फटाफट लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं goods and service tax का। First of all understand the syllabus. हम सिलेबस में क्या देखने वाले हैं, सिलेबस किस तरह से रहेगा, पेपर पैटर्न किस तरह से रहेगा, प्रीवियस ईयर का भी थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे आ, कि किस तरह से आपका सिलेबस ड्राफ्ट किया गया है और क्या-क्या कवर किया गया है इस बार सीएमए इंटर 2016 के पेपर में। गाइस अगर हम बात करें तो इनडायरेक्ट टैक्सेशन का पेपर आपका होता है पेपर नंबर 11। ओके, ये पेपर होता है आपका पेपर नंबर 1 11, और इसमें आपको यहाँ पर 80 मार्क्स का होता है goods and service tax. Sir हमें 80 मार्क्स का goods and service tax कहां से कहां तक पढ़ना है? तो गाइज आपका 80 मार्क्स गुड्स सेक्शन 1 से लेकर सेक्शन, सेक्शन 1 से लेकर सेक्शन 75 तक है आपका इंटर का goods and service tax का syllabus. Okay, now guys second thing, आपको कस्टम एक्ट है 20 मार्क्स का, कस्टम एक्ट का भी 20 मार्क्स है, और वो मैं यहाँ पर आपको 10 वीडियो में कस्टम एक्ट प्रोवाइड करूं। सर आप पूरा जीएसटी डिस्कस करने वाले हो क्या यूट्यूब पर? यस गाइस, पूरा जीएसटी जो है आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा, इसमें कोई भी क्वेरीज नहीं है। सो गाइस बेसिकली ये रहा सब्जेक्ट सिलेबस आपका, और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर सारा अमेंडमेंट मैं कवर करने वाला हूँ। वंस अगेन मैं क्लियर कर रहा हूँ, अमेंडमेंट के साथ मैं पूरा डिस्कशन करूंगा। आपने सेपरेटली अमेंडमेंट लेक्चर नहीं देखे तो भी चलेगा, पूरा आपको डिस्कशन किया जाएगा। ओके गाइस, तो जीएसटी में फर्स्ट टॉपिक जो रहेगा वो इंट्रोडक्शन टॉपिक रहेगा, जिसमें बेसिकली इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन वगैरह हम देखने वाले हैं। उसके बाद GST levy and collection of tax, second topic levy and collection topic है, उसमें हम देखेंगे कि सप्लाई, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, ये छोटे-छोटे कंसेप्ट इसमें देखेंगे।
Third one time, third type का टॉपिक है time value and place of supply, ये एक टॉपिक थर्ड है। Input tax credit fourth, registration topic fifth, invoice tax, invoice credit debit notes, documentation and under GST, account other records, accounts and other records ये भी है। देन पेमेंट ऑफ टैक्स ये भी है। Then TDS TCS under GST ये भी है। रिटर्न है, matching concept under GST, GST audit by professional, GST audit by professional ये भी है। एंड ई वे बिल, ये पूरा जीएसटी का 13 टॉपिक आपके रहने वाले हैं। सो ये आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं जीएसटी। <clears throat> सो गाइस जीएसटी आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये 13 टॉपिक रहेंगे। देन कस्टम में आपका basic concept, then types of duties, types of duties के बाद आपका valuation under custom, then import and export procedures क्या है वो भी डिस्कस करेंगे, and custom imports of goods at concessional rates of duties ये भी हम डिस्कस करेंगे। सिलेबस बहुत अमेजिंग है, बहुत ड्राफ्टिंग इसकी अमेजिंग है, क्वेश्चन बहुत सारे दिए हैं, uh, जो भी अमेंडमेंट है वो कवर करवा दूंगा, जो भी क्वेश्चन है सारे मॉडल के एक्स्ट्रा क्वेश्चन में सॉल्व करवा दूंगा। सर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगे क्या? यस, करवा दूंगा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। सो गाइस इंडिया में अगर हम बात करें तो टैक्स सिस्टम कैसी है, कोई बता सकता है इंडिया में टैक्स सिस्टम कैसी है? टैक्स सिस्टम इंडिया में कैसी है? इंडिया में टैक्स सिस्टम कैसी है? एनीवन? और टैक्स इंडिया में क्यों कलेक्ट किया जाता है? इंडिया में टैक्स सिस्टम कैसी है और इंडिया में टैक्स क्यों कलेक्ट किया जाता है? कमेंट करो। जिंदगी में कुछ बनना है ना तो यार क्वेश्चन किया करो और क्वेश्चन के साथ साथ कनेक्ट हुआ करो। टैक्स सिस्टम इंडिया में किस टाइप्स की है? इंडिया में एक तो टैक्स कलेक्ट किया जाता है डायरेक्ट टैक्स, एक तो टैक्स कलेक्ट किया जाता है direct tax, second one tax collect किया जाता है indirect tax, second one tax collect किया जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। अगर हम बात करें इनडायरेक्ट टैक्स की तो पेपर नंबर आपका इनडायरेक्ट टैक्स का 11 है। ओके, पेपर नंबर 11 इंटर के लिए इनडायरेक्ट टैक्स का है, and paper number 16 for final level, paper number 16 for final level. Direct tax की बात करें तो पेपर आपका 7 रहने वाला है, इसका भी आपको स्टडी करना है। मेरा क्वेश्चन आपको ये है कि गाइस इंडिया में टैक्स सिस्टम कैसा है, मुझे अभी तक आपसे कोई भी आंसर नहीं मिला। एनीवन, किसी को भी डरो मत यार, जब तक आप आंसर नहीं करोगे। बेसिक क्वेश्चन है मेरा, टैक्स सिस्टम इंडिया में कैसे है, कोई तो बताए उधर क्या हो रहा है।
इंडिया में टैक्स सिस्टम कैसे है? एनी वन, कोई भी आपको जो भी आता है वो बोलो। ऐसे समझो से मैं लाइव में पढ़ा रहा हूँ, लाइव क्लासेस चल रही है, और मैं अगर लाइव होता तो आपको बताता कि टैक्स सिस्टम आपको आंसर करने को आता है लाइव में, क्योंकि आप मुझे डायरेक्टली बोलते हैं सर ये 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 है, ये ये है। बोलो टैक्स सिस्टम इंडिया में किस तरह से, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स, दो टाइप्स के टैक्सेस इंडिया में कलेक्ट किए जाते हैं। उसके अलावा <clears throat> और टैक्सेस कलेक्ट किए जाते हैं, उसका नॉलेज हम सेपरेटली लेंगे। ये टैक्सेस जो होता है आपके इनकम पे बेस पर होता है, डायरेक्ट टैक्स आपके इनकम पर कलेक्ट किया जाता है, और इनडायरेक्ट टैक्स कैसे कलेक्ट किया जाता है, इनडायरेक्ट टैक्स कैसे कलेक्ट किया जाता है। इनकम टैक्स तो इंडिया में, ये फर्स्ट लेक्चर है जीएसटी का, यस स्नेहा, फर्स्ट लेक्चर है जीएसटी का। इनडायरेक्ट टैक्स ये किस, इनडायरेक्ट टैक्स कब कलेक्ट किया जाता है? यस बोलो। डायरेक्ट टैक्स तो आपके इनकम पर कलेक्ट किया जाता है, इनडायरेक्ट टैक्स कब कलेक्ट किया जाता है, इनडायरेक्ट टैक्स कैसे कलेक्ट किया जाता है, और इनडायरेक्ट टैक्स को किससे कलेक्ट किया जाता है? एनीवन, कोई तो बताए। चलो मैं मोबाइल फोन लिया, मैंने एप्पल का फोन लिया, मैंने फोन को 68,000 रुपीस पेमेंट कर दिया, फोन को मैंने 68,000 पेमेंट कर दिया और उसमें मैंने जीएसटी पे कर दिया अराउंड 16,000, जीएसटी पे कर दिया 16,000। Yes, burden on consumer, great Sneha, burden on consumer. तो इस सिचुएशन में यहां पर मैंने ये पेमेंट कर दिया, उसको जीएसटी भी पेमेंट कर दिया, तो इस सिचुएशन में ये 16,000 में पे कर रहा हूं, ये मैं पेमेंट किसको कर रहा हूं? डायरेक्टली डीलर को या रिटेलर को। जो भी डीलर है और जो भी रिटेलर है, तो यहां पर मैं डायरेक्टली बोल रहा हूं कि ए गवर्नमेंट इधर आ जा, मैं तेरे को टैक्स देता हूं, ऐसे पॉकेट में से ऐसे निकालेंगे, ए गवर्नमेंट इधर आ जा, मैं तेरे को टैक्स देता हूं, अभी क्या अभी तेरे को टैक्स देता हूं, ले ले टैक्स, ऐसे बोल सकते हैं हम? नहीं। तो इस सिचुएशन में हम गवर्नमेंट को जब टैक्स पे करते हैं, डायरेक्टली जाकर गवर्नमेंट को टैक्स पे करते हैं, that's means your income tax, which means burden on your income. और दूसरी चीज, जब हम कोई यहां पर क्या करते हैं, टैक्स पे करते हैं, किस सिचुएशन में टैक्स पे करते हैं? अगर हम कुछ प्रोडक्ट परचेस करते हैं या कुछ हम कमोडिटीज परचेस करते हैं या सर्विस अवेल करते हैं, तो उस सिचुएशन में हम जो टैक्स का पेमेंट करते हैं, that's means your indirect tax. तो गाइज ये बेसिक डिफरेंस है दोनों में, ओके। <clears throat> तो ये कंटेंट इस तरह से हम इंट्रोडक्शन वगैरह सब देखने वाले हैं। और उसके बाद गाइज देखो यहां पर, उसके बाद आपको यहां पर क्या करना है, फर्स्ट टॉपिक आपका यहां पर स्टार्ट हो रहा है, understand the exam, first example on GST. Example देता हूं मैं फर्स्ट जीएसटी पे, एग्जाम्पल एग्जाम्पल नंबर 1 कि गाइस हमें जीएसटी क्यों लाना पड़ा, जीएसटी क्यों लाना पड़ा इंडिया में, और जीएसटी के पहले इंडिया में कौन सा टैक्स था, टैक्स लेवी बिफोर जीएसटी, कौन सा टैक्स इंडिया में टैक्स लगाया जाता था। गाइस अगर हम बात करें 2017 से पहले गवर्नमेंट टैक्स लेती थी या नहीं लेती थी इंडिया में? यस, गवर्नमेंट टैक्स लेती थी इंडिया में, और वो कौन सा टैक्स लेती थी? वो इनडायरेक्ट टैक्स ही लेती थी, इनडायरेक्ट टैक्स ही लेती थी। मगर वो इनडायरेक्ट टैक्स इस तरह से खिचड़ी था, यानी कि इस तरह से कॉम्प्लिकेट था, उस सिचुएशन में यहां पर गवर्नमेंट का उस पर कंट्रोल नहीं था। पहले क्या प्रॉब्लम थी और उसके वजह से हमने जीएसटी, गाइस देखो जीएसटी के पहले हमने टैक्स पे करते थे, ओके, इनडायरेक्ट टैक्स हम क्या करते थे, पे करते थे। सो इस सिचुएशन में हम जीएसटी के पहले टैक्स पे करते थे और उस टैक्स में ऐसे कौन से प्रॉब्लम थे जिसके वजह से आपको जीएसटी लाना पड़ा था। प्रॉब्लम नंबर 1 ये था कि उस सिचुएशन में वेरियस टाइप्स के टैक्सेस थे, वेरियस टाइप्स के टैक्सेस थे। वेरियस टाइप्स के टैक्सेस कौन से थे? नंबर 1 टैक्स था आपका स्टेट गवर्नमेंट कलेक्ट करता था, स्टेट गवर्नमेंट कलेक्ट करता था, वो करता था sale tax, sale tax. Number 2 का प्रॉब्लम ये था, व्हाट स्नेहा मुझे कमेंट नहीं समझी, व्हाट नंबर 2 का टैक्स था आपका सेल टैक्स हो गया, सर्विस टैक्स, सर्विस टैक्स ये कौन करता था कलेक्ट? ये सेंट्रल गवर्नमेंट, ये central government. Okay, number 3 आपका इंटरटेनमेंट टैक्स था, इंटरटेनमेंट टैक्स था, ये कौन करता था? ये लोकल अथॉरिटी कलेक्ट करती थी, लोकल अथॉरिटी या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। ओके, उसके बाद आपका टैक्स कौन सा था? उसके बाद एक्साइज ड्यूटी था, एक्साइज ड्यूटी था। ये एक्साइज ड्यूटी आज भी है कुछ प्रोडक्ट पर, आज भी है, यस यस यस, आज भी है एक्साइज ड्यूटी। ये किस पर लगता था? ये मैन्युफैक्चरिंग पर। ये किस पर लगता था? ये मैन्युफैक्चरिंग पर लगता था। ओके, नंबर 4, इतने सारे टैक्सेस इंडिया में और बहुत है, अभी रुको रुको जरा। इंडिया में और एक टैक्स था, इंटरटेनमेंट हो गया, एक्साइज हो गया, सर्विस टैक्स हो गया, वैट। ये वैट था, इसको बोला जाता था value added tax, value added tax, इसको बोला था वैल्यू एडेड टैक्स। इसके बाद और एक टैक्स था CST, CST central sales tax, CST, CST central sales tax, central sales tax.
इतने सारे टैक्सेस थे इंडिया में। बोलो एक इंसान अगर बिजनेस कर रहा है, एक इंसान अगर बिजनेस कर रहा है, उसके सर पर बाल रहेंगे क्या? <laughs> नहीं रहेंगे ना, उसके जेब में पॉकेट में पैसा रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? सारा गवर्नमेंट ही लेके जा रही है, बेचारा बैठेगा इसमें, क्या करेगा वो? कुछ नहीं कर पाएगा वो उस सिचुएशन में। इतने टैक्सेस, इतना बर्डन उस पर था, इसके वजह से बर्डन किस पर बढ़ रहा था पता है आपको? अल्टीमेटली कंज्यूमर पर। कंज्यूमर पर बर्डन बढ़ रहा था। और इकोनॉमिस्ट कहते हैं, मुझे तो पता नहीं इकोनॉमिक्स क्या कहते हैं, इकोनॉमिस्ट हमारे इंडिया के कहते हैं कि इंडिया में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है और उसके पीछे रीजन है कि इंडिया में इनडायरेक्ट टैक्सेशन का जो मैकेनिज्म है वो बहुत बुरा है। इतने टैक्सेस कलेक्ट करते इसके वजह से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। इन्फ्लेशन मतलब एक प्रोडक्ट अगर आप दस सौ रुपए को परचेस कर रहे हो, अगर वो कंज्यूमर तक जाते जाते दो सौ रुपए जा रहा है, अल्टीमेटली ये इन्फ्लेशन तो है, हंड्रेड परसेंट इन्फ्लेशन। तो उस सिचुएशन में क्या करेगा बेचारा कंज्यूमर? ये बिजनेसमैन भी नहीं कुछ कर पाएगा, ना कंज्यूमर कुछ पाएगा, कर पाएगा। सो दैट्स मींस गवर्नमेंट यहां पर पागल हो चुकी थी कि इतने टैक्स के कंप्लायंस करो, इसके रजिस्टर करो, इसके रिटर्न फाइल करो, इसको ये करो, उसको वो करो, इसका ये करो, सारा सारा बकवास काम चल रहा था। ओके, उसके वजह से ब्लैक मनी जो है, ब्लैक सेल बढ़ रहा था, इतने टैक्सेस ब्लैक सेल बढ़ रहा था। तो उसके वजह से ब्लैक सेल से क्या हो रहा था, कंज्यूमर को हैप्पीनेस फील हो रहा था, यार चलो ठीक है इतने टैक्सेस तो एक बार छुटकारा मिल गया। तो गवर्नमेंट के ये ध्यान में आया, किसके ध्यान में आया? अपने मोदी जी के, मोदी जी के ध्यान में आया कि इंडिया से बाहर से ब्लैक मनी नहीं ला सकते हैं मोदी जी, मगर इंडिया का ब्लैक मनी कम कर सकते हैं मोदी। उनको सोचा यार 16 लाख रुपए, 10 लाख रुपए, 16 रुपए बोला था कि अकाउंट में डालेंगे, तो उस सिचुएशन में उन्होंने सोचा यार चलो अब ऐसा करेंगे कि इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे। मोदी जी ने सोचा कि अब हम बाहर का मनी ला, नहीं ला सकते, इंडिया के लोग फ्रॉड करके बाहर जा रहे हैं, नीरव मोदी, अ, माल्या जी रिस्पेक्टेड पर्सन है, क्यों नाम नहीं ले सकते उनका। तो इस सिचुएशन में मोदी जी ने सोचा यार इंडिया का ब्लैक मनी कम करेंगे, अल्टीमेटली ये ब्लैक मनी कम कर देंगे, ये ब्लैक मनी कम कर देंगे। दैट्स वाई उन्होंने कमेटी कॉन्स्टिट्यूशन की, कमेटी कॉन्स्टिट्यूशन करके उन्होंने जीएसटी लाया और इस सभी टैक्सेस को उन्होंने खत्म कर दिया, सभी टैक्सेस को उन्होंने खत्म कर दिया। और सभी टैक्सेस को खत्म करने के बाद क्या आपके सामने पिक्चर आई और उससे पहले क्या पिक्चर थी वो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। इसके यहां पर इनके इनको खत्म करके इसको जीएसटी में क्या कर दिया, आपको यहां पर जीएसटी लाया गया। ओके, नाउ गाइस, अब उसका पहले का क्या स्ट्रक्चर था, टैक्स कैसे कलेक्ट होता था 2017 के पहले और अब टैक्स कैसे कलेक्ट होता है, इसका एक्सप्लेनेशन मैं देने चाह रहा हूं। आर यू रेडी? ओके, बोलो यस सर, रेडी हो गए? चलो नाउ गाइस एक एग्जांपल लेता हूं, एग्जांपल लेता हूं। आप मैन्युफैक्चरर हो, मैन्युफैक्चर करते हो, मैन्युफैक्चरर हो, आपने अगर हंड्रेड वन थाउजेंड रुपीज का गुड्स मैन्युफैक्चरिंग कर दिया, वन थाउजेंड रुपीज का गुड्स मैन्युफैक्चरिंग कर दिया, तो इस सिचुएशन में आपको एक्साइज ड्यूटी पे करनी थी, एक्साइज ड्यूटी पे करनी थी twenty percent on manufacturing, excise duty pay करनी थी twenty percent on manufacturing. Then आपको, आप प्रॉफिट भी ऐड करोगे उस पर, प्रॉफिट भी ऐड करोगे, ये सपोज इतना हो गया, सपोज ये एक्साइज ड्यूटी थोड़ा सा बाजू में रखते हैं, आपने मैन्युफैक्चरिंग किया और आपने आपका प्रॉफिट ऐड कर दिया, वन थाउजेंड कॉस्ट इंक्लूडिंग टैक्स है, इसमें एक्साइज ड्यूटी ऐड है, समझो एक्साइज ड्यूटी ऐड है, इसमें मैन्युफैक्चरिंग कर दिए, तो इस सिचुएशन में प्रॉफिट ऐड किया two hundred rupees, two hundred rupees. अब आप क्या करोगे, इसका सेल करोगे, सेल करोगे और वो सेल किसको करेंगे, होलसेलर को या डीलर को। पहले तो डीलर को करोगे, ये सेल किसको करोगे, डीलर को, ये डीलर को सेल करोगे। ये हो गया आपका ये one thousand two hundred, one thousand two hundred हो गया, और उसमें ऐड करोगे, ऐड करोगे उसमें क्या ऐड करोगे, टैक्स, सपोज टेन परसेंट ऐड कर रहे हो आप, टैक्स ऐड करोगे टेन परसेंट, तो ये कितना होता है टैक्स ऐड करके उस डीलर को प्राइस क्या हो रही है उसका, उसको प्राइस हो रही है एक सौ बीस, एक सौ बीस उस डीलर को प्राइस हो रही है। टोटल प्राइस कितना हो रहा है उसको पे करना पड़ेगा उस मैन्युफैक्चरिंग को, टोटल प्राइस वन थाउजेंड इतना, one thousand three hundred twenty, one thousand three hundred twenty rupees उसको पे करना पड़ेगा। वो क्या पूजा करेगा क्या उसकी? नहीं करेगा। वो डीलर क्या करेगा, अब डीलर के हाथों में आया, नंबर वन हो गया, अब डीलर के हाथों में आया, डीलर क्या करेगा, डीलर क्या करेगा उसमें अपना प्रॉफिट ऐड करेगा, प्रॉफिट ऐड करेगा, इसमें प्रॉफिट ऐड करेगा कितना, ये हो गया उसका, उसमें टैक्स वन ट्वेंटी वो पे कर चुका है ऑलरेडी, ओके, तो उसको प्राइस कितनी हुई थी वन थाउजेंड टू हंड्रेड, प्राइस इतनी हुई थी, इसमें वो भी टू हंड्रेड प्रॉफिट ऐड करेगा, टू हंड्रेड प्रॉफिट ऐड करेगा, तो टू हंड्रेड प्रॉफिट ऐड करने के बाद इसका टैक्स भी पहले से ऐड है, वन ट्वेंटी इसमें ऐड है, तो ये इतना हो रहा था, अब ये प्रॉफिट भी ऐड हो जाएगा इतना, कितना, ये इतना हो जाएगा। सो अब इस सिचुएशन में यहां पर 1520 रुपए हो रहा है टोटल प्राइस, टोटल प्राइस 1520 हो रहा है। अब इसमें वो सेल करेगा, सेल करेगा, किसको सेल करेगा, किसी होलसेलर को, होलसेलर को सेल करेगा वो। और होलसेलर को सेल करते वक्त क्या करेगा, उसमें 10% टैक्स ऐड करेगा, 10% टैक्स ऐड करेगा तो वो 10% टैक्स कितना हो जाएगा, 120, 152, 152 ऐड करेगा वो टैक्स। तो total price, total amount collect करेगा वो होलसेलर से, टोटल कलेक्शन, टोटल कलेक्शन करेगा वो होलसेलर से, वो कितना करेगा वो 1672 आ रहा है क्या, देखो सोलह, one thousand six hundred seventy two आ रहा है। Then ये होलसेलर क्या करेगा, उसमें उसका प्रॉफिट ऐड करेगा, ऐड प्रॉफिट करेगा। प्रॉफिट कैसे ऐड होगा, 1400 प्लस 200, ओके, उसमें ऐड करो टैक्सेशन, जो भी टैक्सेशन अभी तक ऐड हो रहा है वो उसमें ऐड हो जाएगा 152 टैक्स आपका। तो ये टोटल प्राइस कितना हो जाएगा, ये टोटल प्राइस रिटेलर को, रिटेलर के लिए प्राइस हो जाएगा इसका one thousand, 1400 plus 1400 plus 200 plus 152, इतना हो रहा है, इतना हो रहा है ये प्राइस। ओके, अब इसमें ऐड करेगा वो रिटेलर के लिए टैक्स भी ऐड करेगा, टैक्स कितना ऐड करेगा टैक्स, वो ऐड करेगा यहां पर 10% इस पर 10%, 10% ऐड करेगा 175.2 इतना, ओके इतना। तो ये क्या हो जाएगा यहां पर कितना हो रहा है 1927.2 इतना हो रहा है। सो ये रिटेलर लाएगा और उसमें फिर से वो प्रॉफिट ऐड करेंगे। सपोज इसने 100 ऐड कर दिया प्रॉफिट और इस पर टैक्स पे करने का पड़ेगा इसको, रिटेलर इसको सेल करेगा किसको, कंज्यूमर को, कंज्यूमर को, कंज्यूमर को सेल करेगा वो, उस पर ऐड करके 100 रुपीज, तो टोटल हो रहा है उसका 20.70.2 और इसमें ऐड करेगा अगेन 10% टैक्स इंटू 10% टैक्स, तो ये हो जाएगा 200 इतना, ये 200 इतना हो जाएगा। तो टोटल हो रहा है आपका कितना, two thousand, two thousand, two thousand two hundred two twenty nine, suppose 30 समझो। गाइस देखो इस तरह से ये tax structure, old tax structure था, जो मैन्युफैक्चरिंग करते थे 1000 को, वो वहां से कंज्यूमर तक पहुंचने तक कंज्यूमर को कितने में मिल रहा था, इतने में मिल रहा था। गाइस इन्फ्लेशन रेट 120% बढ़ गया था due to this taxation, due to this taxation.
ड्यू टू दिस टैक्सेशन अब गवर्नमेंट इस पर सॉल्यूशन लाना चाहती थी कि यार इतना सारा टैक्स और इतना सारा टैक्स कंपल्स, क्योंकि वैल्यू एडेड टैक्स है, वैल्यू बढ़ी टैक्स बढ़ा, वैल्यू बढ़ी टैक्स बढ़ा, सो इतना टैक्स ये करना था, हर एक बार ten percent, ten percent increase हो रहा था, गवर्नमेंट कुछ नहीं कर पा रही थी। सो गवर्नमेंट ने फाइनली इस टैक्स सिस्टम को समझा और इस टैक्स सिस्टम के लिए एक नया टैक्स सिस्टम इंट्रोड्यूस किया। तो इसके लिए हमने नया टैक्स सिस्टम इंट्रोड्यूस किया और वो है goods and service tax. वो क्या है? Goods and service tax. ये एग्जांपल किसी को डाउट है? एग्जांपल में किसी को डाउट है? टेलीग्राम चैनल में मैं एक भी रिप्लाई नहीं करूंगा अगर आपने यस या नो बोला तो। मैं किसी का भी डाउट नहीं सॉल्व करूंगा, कोई भी डाउट नहीं सॉल्व करूंगा। यस नो करो बोला फटाफट सीएमए स्टूडेंट। चलो बोलो, इस यहां तक समझा आपको ये old tax system, old tax system समझा आपको? नाउ गाइस फोकस। अब यहां इतना इन्फ्लेशन बढ़ रहा था तो गवर्नमेंट ने यहां पर क्या कर दिया, जीएसटी लाया। गवर्नमेंट ने जीएसटी लाया और जीएसटी में क्या कर दिया, देखो अब जीएसटी में इस टैक्सेस को सबको कर दिया मर्ज, जो भी टैक्सेस है इसको कर दिया मर्ज। अब सुनो, स्टोरी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टोरी बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनो मेरी बात। जीएसटी तो लाना था इंडिया में, उससे पहले ये एग्जांपल मैं एक्सप्लेन करता हूं, उससे पहले एक झगड़ा हुआ। वो झगड़ा किसका था पता है आपको? ये डिस्प्यूट हुआ, डिस्प्यूट हुआ सेंट्रल गवर्नमेंट का और स्टेट गवर्नमेंट का। रियल में हुआ है गाइस, रियल में हुआ है जीएसटी के लिए। सो जीएसटी के लिए इन दोनों का यहां पर हो गया डिस्प्यूट। क्यों हो गया सर? ये इनका वैट पर कब्जा था। आप देखते ना मूवी, मूवी में, आप बड़े बड़े मूवी में, साउथ की मूवी देखो, इसकी देखो, किसकी, बॉलीवुड मूवी देखो, ए देख तू इधर आने का नहीं, अपन का एरिया है, नहीं आएगा ना ठोकेगा तेरे को, अपन का एरिया, अपन वसूली करेंगे, ऐसा ऐसा वो डायलॉग होते। तो उस तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट वाले भी बोल रहे थे, देख मोदी जी इज्जत से बोल रहे, अपन के रेवेन्यू को हाथ नहीं लगाने का, अपन का वैट अपन तुम्हारे को नहीं देंगे। मोदी जी बोले कैसे नहीं देंगे, कैसे नहीं देंगे, ऐसे थोड़ी है, नहीं देंगे बोले। तो इस सिचुएशन में यहां पर वैट, सीएसटी, जो भी टैक्सेशन था वो ये स्टेट वाले नहीं छोड़ रहे थे। मोदी जी ने उनको एक प्रपोजल रखा, मोदी जी ने उनको एक प्रपोजल रखा। वो प्रपोजल फर्स्ट ऐसा था, फर्स्ट प्रपोजल उनको ऐसा रखा, देखो भाइयों हम क्या करेंगे मित्रों, हम क्या करेंगे, वैट, सीएसटी और प्लस जो भी टैक्सेस है आपके स्टेट के, उसमें हम 50% भागीदारी देते हैं आपको और हम 50% भागीदारी लेते हैं। उसमें हम क्या करेंगे, 50-50% करेंगे। ओके, स्टेट बोले ऐसे कैसे करेंगे, हमें क्या मिल रहा है इससे, आप तो मजे से अपना स-, अ, सर्विस टैक्स लेने, लेके जा रहे हो, आपके पास सर्विस टैक्स है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट का कलेक्शन, हमें उसमें दे रहे हो क्या आप कुछ? फिर गवर्नमेंट बोला, मोदी जी अच्छा यहाँ पर, तो मोदी जी ने यहाँ पर बोला थर्टी सर्विस टैक्स का आपको देते, आप तो मान जाओ, सर्विस टैक्स का थर्टी परसेंट आपको देते, आप तो मान जाओ, और सेवेंटी परसेंट हम रखते। नहीं, सेंट्रल बोर्ड स्टेट गवर्नमेंट क्या बोला, नहीं ऐसा नहीं चलेगा, अगर हमारा रेवेन्यू आप फिफ्टी परसेंट लेते हो तो आपका भी रेवेन्यू जो कलेक्शन करते हो सर्विस टैक्स, वो भी रेवेन्यू हमें फिफ्टी परसेंट चाहिए, इंसाफ तो होना ही चाहिए। ऐसा चलता रहा उनका, ऐसा चलता रहा। इस सिचुएशन में यहाँ पर, इस सिचुएशन में यहाँ पर गाइस देखो, फिर गवर्नमेंट ने फाइनली सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, डिसाइड कर दिया। अरुण जेटली साहब थे फाइनेंस मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर थे अरुण जेटली साहब, और अरुण जेटली साहब ने बोला मोदी जी के कंधे पे हाथ रखा, जाओ दिया ना मोदी जी, जाने दो ना मोदी जी, दे दो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, दे दो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। और जीएसटी में इनको स्टेट वालों को रिवेन्यू क्या कर दिया, हमने शेयर कर दिया फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट। ये रेवेन्यू स्टेट गवर्नमेंट को दे दिया फिफ्टी परसेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट को फिफ्टी परसेंट दे दिया, फिफ्टी परसेंट स्टेट को दे दिया एंड सेंट्रल को दे दिया fifty fifty percent. Okay guys, so यहाँ पर उनका डिस्प्यूट हो गया रिजॉल्व। सो गाइस ये था बेसिक। अब जीएसटी आने के बाद क्या चेंजेस हुआ और जीएसटी आने से पहले क्या था? जीएसटी आने के पहले मैकेनिज्म जो था टैक्सेशन का वो बहुत बुरा था, यानी कि कोई भी टैक्स, यानी कि इतना टैक्स होता था वो कि कंज्यूमर पानी की बोतल भी परचेस नहीं कर सकता था, कंज्यूमर वाटर बॉटल भी परचेस नहीं कर सकता था because of this. Okay, because of this वो कंज्यूमर वाटर बॉटल भी परचेस नहीं करता था। अब जीएसटी आने के बाद क्या हुआ, जीएसटी आने के बाद सिस्टम कैसे चेंज हुआ और कैसे जीएसटी हमारे इंडिया में यहाँ पर लोगों को इंपॉर्टेंटली इन्फ्लेशन कम करता गया वो देखेंगे। सो गाइस बेसिकली देखो, जीएसटी आने के बाद क्या हुआ, जीएसटी आने के बाद देखो, फर्स्ट थिंग जीएसटी आने के बाद क्या हुआ, <clears throat> आफ्टर जीएसटी एरा, अब देखो ये मैन्युफैक्चरिंग है, मैन्युफैक्चरर है, मैन्युफैक्चरर है, ये मैन्युफैक्चरिंग करता है आराम से। सर सीएसटी है, जीएसटी, जीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी, वो एक्सप्लेनेशन मिलेगा आपको, पाँच मिनट रुको, एक्सप्लेनेशन मिलेगा सीजीएसटी, एसजीएसटी, अभी तक वो उस पॉइंट पर नहीं गए हम। सीएसटी क्या है? सीएसटी मतलब central sale tax, central sale tax पहले था, ओके, अब उसको कन्वर्ट कर दिया सीजीएसटी में, central goods and service tax.
Central goods and service tax, okay, GST goods, okay, ये समझा। नाउ गाइस मैन्युफैक्चरर है, 1000 का मैन्युफैक्चर क्या कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, 1000 का मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। तो इस सिचुएशन में वो क्या करेगा, यहाँ पर अगेन प्रॉफिट ऐड करेगा, प्रॉफिट ऐड करेगा 200 रुपीज और ये इनवॉइस बनेगा। जीएसटी में आपका इनवॉइस बनता है, ये इनवॉइस बनेगा सपोज 1200 रुपीज का। अब इस पर क्या लगेगा, टैक्स लगेगा। अब इस पर क्या लगेगा, टैक्स लगेगा, टैक्स लगेगा 10%। टैक्स कितना लगेगा, 10%, और ये 10% टैक्स हो जाएगा 120 रुपीज। तो टोटल प्राइस कितनी हो रही है, टोटल प्राइस हो रही है 1320 रुपीज। टोटल प्राइस कितनी हो रही है, टोटल प्राइस 1320 रुपीज टोटल प्राइस हो गई। ओके, ये हो गई आपकी total price. Now guys focus, अब ये जब डीलर को सेल करेगा तो उसमें ऐड करेगा जीएसटी, होलसेलर को जब सेल करेगा तो ऐड करेगा जीएसटी, इनवॉइस, ओके ऐड कर दिया जीएसटी, तो ये होलसेलर को इतना प्राइस आएगा, होल सेलर को इतना प्राइस पे करेगा। होलसेलर यहां पर लिखता हूं, होलसेलर यहां पर रखता हूं, इसका प्राइस कितना है, इतना प्राइस है उसको, इतना प्राइस उसने पे कर दिया। सर इनवॉइस जीएसटी ऐड करने के बाद क्यों नहीं? वेट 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 वेट, अगर आप इनवॉइस बनाते हो, वेट वेट वेट, मैं आपको एक्सप्लेन दे रहा हूं, इनवॉइस बना रहे हो ये, उसमें ऐड कर रहे हो, टोटल इनवॉइस प्राइस होती है, total invoice price, wait wait, ये इनवॉइस को कट करते हैं, ये टोटल, ये इनवॉइस प्राइस, ये इनवॉइस प्राइस, ओके, ये बन गया आपकी इनवॉइस प्राइस। ये डिस्कशन सारे बेसिक में करूंगा आपसे, डोंट वरी। ये invoice price, okay clear, invoice price clear है। तो गाइस होलसेलर, यहां पर होलसेलर क्या करेगा, यहां पर देखो होलसेलर आपके गोडाउन में गुड लाएगा, ये इतने को लाएगा, होलसेलर इतने को लाएगा और उसमें ऐड करेगा टैक्स, ऐड करेगा टैक्स, और वो टैक्स रहेगा कितना, 10%। अब गाइस जीएसटी में ये टैक्स 10% किस पर ऐड होगा, इस पर ऐड होगा या किस पर, मुझे बोलो। अब 10% जो टैक्स है जीएसटी में वो किस पर ऐड होगा, 10% जो ऐड होगा वो किस प्राइस पर ऐड होगा। गाइस यहां पर जब ये 10% ऐड होगा ना, जो भी वो प्राइस ऐड करेगा उसका ऑलरेडी वो क्या कर चुका है, उसका पेड कर चुका है जीएसटी। सुनो मेरी बात, ऑलरेडी 120 रुपीज जीएसटी उस पर पेड कर चुका है। टैक्स पर टैक्स जीएसटी में नहीं लगता है, टैक्स ऑन टैक्स जीएसटी में नहीं लगता है।
ओके, तो ये इसमें ऐड करेगा, ये कितना हो रहा है अब 1520 हो रहा है, ये उसका प्रॉफिट है, ये उसका प्रॉफिट है। अब जो टैक्स लगेगा ना, ऑलरेडी उसने 120 पे कर चुका है, मतलब यहां तक तो वो टैक्स पे कर चुका है। अब जो टैक्स लगने वाला है ये 200 पर लगने वाला है। 200 पर 10% कितना आएगा भैया? 200 पर 10% कितना आएगा? 10% ऑन 200, तो ये आएगा 20 रुपीज, ये आएगा 20 रुपीज। और ये 20 रुपीज आने से क्या होता है, इसकी प्राइस कितनी हो जाएंगी अब, इसकी प्राइस हो जाएंगी दिस इज प्राइस। वहां पर देखो, वहां पर क्या होता था, टैक्स पर टैक्स लगाओ, प्रॉफिट पर टैक्स लगाओ, सारी जगह पर टैक्स लगाते थे वो। मगर जीएसटी में ऐसा नहीं है। जीएसटी में जितना वैल्यू आप ऐड करेंगे, यस, जीएसटी में value, GST means only value added tax, not profit added tax है। प्रॉफिट पर टैक्स नहीं लगेगा। जितना आपने, जितना आपने यहां पर किया है, क्या किया है, जितना आपने प्रॉफिट ऐड किया है वहां पर टैक्स ऐड करना होगा। ओके, ये ऑलरेडी पेड चुक-, कर चुके हैं, उसका आपको ऑलरेडी इसका एक मैकेनिज्म डिस्कस करूंगा, ऑलरेडी आप पेड कर चुके हैं, इसका कोई टेंशन नहीं। अब जो भी कलेक्ट करोगे, रिमेनिंग अमाउंट अनपेड कितना है, अनपेड टैक्स कितना है, ये 200 पर आपने कलेक्ट नहीं किया अभी, तो वो 200 पर आप कलेक्ट करो, और वो कितना होता है फिर, ये 20 रुपीज यहां पर टैक्स हो गया। अब ये सेल किसको कर रहे हैं आप, सुनो मेरी बात, ये सेल किसको कर रहे हैं आप, सेल कर रहे हैं आप रिटेलर को, ये सेल कर रहे हैं आप रिटेलर को, और ये रिटेलर को कितने को करेंगे सेल, 1540 रुपीज। अब रिटेलर को करने के बाद रिटेलर क्या करेगा, इसमें अगेन प्रॉफिट ऐड करेगा। रिटेलर क्या करेगा, अगेन ऐड प्रॉफिट करेगा। ऐड कितना करेगा, 200 रुपीज। सर आपने ऑलरेडी इस पर टैक्स पेड किया है, इसका कोई टेंशन ही नहीं, जो ऐड हो रहा है उस पर टैक्स लगेगा अगेन। कितना ऐड हो रहा है, 200 रुपीज, तो इस पर अगेन 10%, 20 रुपीज, 20 रुपीज। तो अब प्राइस कितना हो गया, देखो प्राइस कितना हो गया आपका, यह ऐड होने के बाद 1540 रुपीज प्लस 200 उसका प्रॉफिट प्लस 20, प्लस 20, ये कितने का हो गया, इतने का हो गया। ये रिटेलर के पास इतने को आई, रिटेलर के पास प्रोडक्ट इतने को आया। आप क्या करेंगे, रिटेलर उसमें ऐड प्रॉफिट करेगा उसका, रिटेलर ने ऐड कर दिया, राइट, रिटेलर ये कंज्यूमर को सेल करेगा, ये रिटेलर क्या करेगा, कंज्यूमर को सेल करेगा इस प्राइस में। गाइस दोनों एग्जांपल में क्या डिफरेंस है, एक जगह पर आपने 2030 रुपीज पेड किए थे, किस 30 रुपीज इतना पेमेंट किया था कंज्यूमर ने, ओके, इतना पेमेंट किया था कंज्यूमर ने। अब यहां पर कितना पेमेंट हो रहा है, यहां पर One thousand seven hundred sixty rupees, one thousand seven hundred sixty rupees, forty rupees, sorry, हाँ फोर्टी, फोर्टी, सिक्सटी हो रहा है ना, ये फोर्टी है तो ये सिक्सटी रुपीज हो रहा है। ओके, सिक्सटी रुपीज। दोनों का डिफरेंस कितना है? दोनों का डिफरेंस जो भी है वो कंज्यूमर का बेनिफिट है। This is your GST. Indirect tax system ने पुराने वाले इतना रिस्ट ये कर दिया था, बहुत ये हुआ था कंज्यूमर से इतना वो बहुत कंज्यूमर को परेशानी हो रही थी। अब देखो यहां पर इतना है सर, आप यहां पर बोलो इस सिचुएशन में अब यहां पर कंज्यूमर टैक्स कितना पे कर रहा है टोटल goods पर, टोटल goods पर कंज्यूमर टैक्स कितना पे कर रहा है, जो भी टोटल परचेस है वो टैक्स कितना परचेस पे कर रहा है, ट्वेंटी, ट्वेंटी, ये ट्वेंटी, ट्वेंटी दोनों ट्वेंटी पे कर दिए, और ये है फर्स्ट टाइम उसने कितना पे कर दिया ट्वेंटी, ट्वेंटी टू टाइम, और ये टू, टू हंड्रेड, यहां पर वो two hundred forty rupees tax pay कर रहा है, two hundred forty rupees tax pay कर रहा है। इससे भी कम आएगा, मैं एक बार देखता हूं, टू हंड्रेड फोर्टी से कम आएगा, one twenty, one twenty, okay okay, one sixty rupees ही वो टैक्स पे कर रहा है, वन सिक्सटी रुपीज ही वो टैक्स पे कर रहा है, वन सिक्सटी रुपीज ही टैक्स पे कर रहा है। So that is a basic difference between old system and new system. Sir अब ये जो टैक्स का क्रेडिट होता है वो कैसे होता है? देखो ये टैक्स का जो क्रेडिट होता है वो कैसे होता है, इसने, इसने पेमेंट किया कितना, इसने पेमेंट किया, देखो इसने पेमेंट किया टैक्स का वन ट्वेंटी रुपीज, इसने टैक्स का पेमेंट वन ट्वेंटी रुपीज किया, ये आगे से कलेक्ट करेगा, ये आगे से कलेक्ट कर रहा है। सो जो भी ये टैक्स रहेगा वन ट्वेंटी, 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 इसका आपको दिया जाएगा इनपुट टैक्स क्रेडिट। ये कैसे मिलता है, कब मिलता है, इसका सेपरेट टॉपिक है। आप अगर बिजनेसमैन हो तो वो कैसे इनपुट टैक्स क्रेडिट दिया जाता है, कब दिया जाता है, इसका सेक्शन सिक्सटीन में डिटेल डिस्कशन करेंगे। ओके, आप बिजनेसमैन हो ना, आप आपके जेब से जीएसटी मत भरो, आप कलेक्ट करो और हमें भरो, जो भी डिफरेंस आता है वो हमें प्ले, पे करो। सो वो डिस्कशन हम करेंगे। ओके, वो डिस्कशन करेंगे कि कब इस तरह से आप क्या कर सकते हो, यहां पर जीएसटी में ये कर सकते हो, इनपुट टैक्स क्रेडिट ले सकते हो। समझ में आ रहा है क्या? यहां तक समझ में आया कि ओल्ड सिस्टम में क्या डिफरेंस है और न्यू सिस्टम में क्या डिफरेंस है, यहां तक समझ में आया? बोलो, किसी को कोई डाउट, कोई डाउट है आपको? एनीवन? एनीवन? हाँ स्नेहा डाउट करो, ओके डाउट पूछो।
डाउट? <clears throat> चलो यहां तक समझ में आया। Okay so guys basically GST में सर टैक्स कितने हैं, जीएसटी में टैक्स कितने हैं और जीएसटी में सर बस ओल्ड थोड़ा नहीं आया इसके कंपेयर में। ओल्ड का क्या था, वैल्यू एडेड टैक्स, जितना आपका प्रॉफिट बढ़ेगा सब सब मिक्स करके वो टैक्स ऑन टैक्स करते थे, ये ओल्ड का लॉजिक है। न्यू में कैसा है, न्यू में देखा जाता है कि ओके यस ये अमाउंट है, यहां तक ये इतना टैक्स है। ओल्ड का न्यू का जैसे जैसे हम जीएसटी में आगे जाएंगे वैसे वैसे आपको समझेगा। जीएसटी में गाइस टैक्स कितने हैं सर, जीएसटी में आप बोलोगे तो जीएसटी में टैक्स कितने कलेक्ट किए जाते हैं। एक तो टैक्स किए कलेक्ट किया जाता है गुड्स पर, अगर आप गुड्स सेल करते हो तो गुड्स पर, अगर आप सर्विस देते हो तो सर्विसेज पर। मतलब गाइस दोनों को ही कंबाइन करके गवर्नमेंट ने जीएसटी बनाया। जीएसटी मतलब क्या है, goods and service tax, goods and service tax, goods and service tax. Okay, इसमें कोई डिफिकल्टी? जीएसटी मतलब क्या है, जीएसटी में दो टाइप्स के टैक्स है। पहले ये गुड्स पर टैक्स कौन कलेक्ट करता था, स्टेट गवर्नमेंट, ये मैंने एक्सप्लेन किया, स्टेट गवर्नमेंट करता था। और इस पर कौन करता था, सेंट्रल गवर्नमेंट। Now guys इसको कंबाइन कर दिया और जीएसटी लाया, और गुड्स और सर्विसेज पर आप टैक्स कौन करता है, आप देखो टैक्स करता है GST department collect, GST department collect करता है, और वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करता है, जीएसटी डिपार्टमेंट कलेक्ट करता है, और जीएसटी डिपार्टमेंट इसको बांट देता है, इसको बांट देता है, किसमें बांट देता है, इसको बांट देता है दो टाइप्स में, CGST, SGST, SGST, UTGST and IGST, IGST. इस तरह से क्या किया जाता है, उसका बाइफर्केशन किया जाता है। सर यानी कि अगर आप यहां पर सुनो मेरी बात, जीएसटी डिपार्टमेंट इस तरह से इसका बाइफर्केशन किया जाता है। मतलब अगर सीजीएसटी का नाम है इनवॉइस में तो ये सीधा राइट किसका होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का कलेक्शन होता है। वो बाइफर्केशन कहां पे करते हैं, कैसे करते हैं, एक्सप्लेन करूंगा। सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है। आईजीएसटी की बात करें तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्शन करता है। ये कौन कलेक्शन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट। एंड ये जीएसटी की बात करें तो ये जीएसटी डिपार्टमेंट कलेक्ट करता है और सेंट्रल गवर्नमेंट को दे देता है, भाई तेरा तेरा जो भी हिस्सा है वो ले ले। यूटीजीएसटी मतलब जो भी यूनियन टेरिटरी है, जो भी यूनियन टेरिटरी है इंडिया में, जैसे अंडमान निकोबार, जैसे जम्मू एंड कश्मीर अब बन गया है, जैसे कि पांडिचेरी है, दिल्ली है, ये यूनियन टेरिटरीज है, इनका भी यहाँ पर क्या किया जाता है, हिसाब किताब रखा जाता है। तो ये यहाँ तक समझा आपने, जीएसटी में गुड्स सर्विस को मर्ज किया गया और उसका नाम रखा गया GST, goods and service tax. उसके लिए हमने क्या कर दिया, जीएसटी डिपार्टमेंट है, उसको मैं इंट्रोड्यूस अभी नहीं किया है कि जीएसटी डिपार्टमेंट को कौन मैनेज करता है, बस मैं ब्रीफ कर रहा हूं। तो जीएसटी एक होता है, सीजीएसटी एक होता है, आईजीएसटी होता है, यूटीजीएसटी होता है। ये होता है आपका यहां पर सारा डिस्कशन। Now guys, now guys, अब ये आईजीएसटी क्या फंडा है? सर सर सुनो ना मेरी बात, सर सुनो सुनो, मैं स्टेट ऑफ महाराष्ट्र से हूं, महाराष्ट्र से हूं और मैं बिजनेस करता हूं, बिजनेस करता हूं, तो मुझे जब मैं इनवॉइस बनाता हूं, जब मैं सेल करता हूं, जब मैं सेल करता हूं, तो उस सिचुएशन में सेल करते वक्त, उस सिचुएशन में सेल करते वक्त मुझे कौन सा जीएसटी कलेक्ट करना है, which which GST, which GST should be, which GST should be collected, collected और collecting, collected, collecting, collect from, collect from consumer करो, which GST should collect from consumer, collect from consumer, कौन सी जीएसटी मुझे कलेक्ट करनी है कंज्यूमर। मैं बिजनेसमैन हूं, मेरा नॉर्मल क्वेश्चन है आपसे, मैं बिजनेसमैन हूं, अगर मैं सेल कर रहा हूं तो उस सिचुएशन में मुझे कौन सा जीएसटी कलेक्ट करना है, क्वेश्चन। तो गाइस गवर्नमेंट ने क्या बोला है, हे बिजनेसमैन सुन, जब भी तू सेल करता है, जब भी तू सेल करता है तो तेरे को क्या करना होगा, जीएसटी कलेक्ट करना होगा। वो बोला यस मैं जीएसटी कलेक्ट करूंगा। जीएसटी में तेरे को दो जीएसटी कलेक्ट करने होंगे, CGST या जीएसटी, सीजीएसटी या जीएसटी, तेरे को बोथ जीएसटी कलेक्ट करने होंगे। ओके, सीजीएसटी या जीएसटी। अब उसका दूसरा क्वेश्चन हो रहा है, सर सुनो मेरी बात, अब मैं ना ये जो सेल कर रहा हूं, सेल कर रहा हूं तो उस सिचुएशन में मुझे सीजीएसटी कब लगाना होगा या जीएसटी कब लगाना होगा? तो बिजनेसमैन को बोलता है वो, क्या गवर्नमेंट बोलता है, हे बिजनेसमैन सुन, हे बिजनेसमैन सुन, जैसे अर्जुन बोलता है, कृष्ण जी बोलते हैं अर्जुन को, हे अर्जुन सुन, क्या बोलते हैं वो देखो, अर्जुन जब जब तू क्या करेगा, विद इन स्टेट सेल करेगा, जब जब तू विद इन स्टेट सेल करेगा, क्या करेगा, जब जब तू विद इन स्टेट करेगा सेल, अगर आप विद इन स्टेट करोगे सेल, सुनो मेरी बात, विद इन सेल करोगे, विद इन स्टेट सेल करोगे, विद इन स्टेट सेल करोगे तो उस सिचुएशन में वो बिजनेसमैन बोलता है क्या करना होगा, तो गवर्नमेंट बोलती है, गवर्नमेंट बोलती है तेरे को क्या करना है भैया, विद इन स्टेट है तो सीजीएसटी लगाना है, बस सीजीएसटी लगाना है, बस इतना नहीं, नहीं रुक, ये जीएसटी भी साथ में लगाना है। फिर सर मुझे परसेंटेज कितना रखना होगा? भैया तेरे को परसेंटेज 50% सीजीएसटी रखना है और ये जीएसटी 50% रखना है, सीजीएसटी 50% रखना है, ये जीएसटी 50। अगर मैं महाराष्ट्र से महाराष्ट्र में सेल कर रहा हूं तो उस सिचुएशन में उस स्टेट को बोलते हैं within state sir, within state क्या बोलते हैं, within state supply, within state supply, within state supply. Sir सुनो ना मेरी बात, बोलो सुनो मेरी बात sir, sir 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 यहां पर मेरा क्वेश्चन आ रहा है, बोलो सर अगर मैं महाराष्ट्र से गोवा को सेल करूं तो अच्छा है आइडिया? महाराष्ट्र से अगर मैं गोवा को सेल करूं तो मुझे फिर कौन सा जीएसटी लगाना है? फिर सीजीएसटी लगाना होगा या एसजीएसटी, सीजीएसटी या जीएसटी लगाना होगा क्या सर? अगेन क्वेश्चन, महाराष्ट्र से मैं गोवा को सेल कर रहा हूं, महाराष्ट्र से टू गोवा, तो इस सिचुएशन में क्या करना होगा आपको? बोलो, कमेंट करो फटाफट, आप कमेंट करो, एनीवन कमेंट। शुभम जैन बोल रहे IGST and CGST, okay IGST, guys are you agree with Shubham? IGST and CGST. IGST लाने के पीछे एक स्टोरी है, डिस्कस करता हूं। आईजीएसटी इंडिया में ही है, बाकी जगह पर India, oh, okay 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 okay, I am appreciate on your, बहुत बहुत अच्छा आंसर दिया आपने, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सुनो मेरी स्टोरी गाइस, देखो ये महाराष्ट्र और गोवा है, महाराष्ट्र और गोवा है, तो ये जो है ना ये सेल कर रहा है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र सेल कर रहा है, गोवा परचेस कर रहा है, गोवा परचेस कर रहा है, ये पेमेंट कर रहे हैं, ये पेमेंट कलेक्ट कर रहे हैं। ओके स्टोरी समझो, ये पेमेंट कर रहा है, ये स्टोरी पेमेंट। अब ये महाराष्ट्र वाला गवर्नमेंट बोलता है मैं सेल कर रहा हूं, मुझे सीजीएसटी मिलना चाहिए इसका। गोवा बोलता हूं मैं नहीं, मैं परचेस कर रहा हूं, मुझे जीएसटी का बेनिफिट मिलना चाहिए, मुझे सीजीएसटी का बेनिफिट मिलना चाहिए। दोनों भी एकदम तूफान तरीके से सलमान खान शाहरुख खान ठाड़ा ठाड़ा ठाड़ा, उसने गाल तोड़ा, इसने सब कुछ हो गया। इमेजिन। तो सेंट्रल गवर्नमेंट सोचने लगी कि यार ये दोनों झगड़ा तो खत्म नहीं करेंगे, ऐसी बहुत सी ट्रांजैक्शन जो होगी जो मध्य प्रदेश महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश कर्नाटका, तेलंगाना, ऐसे ट्रांजैक्शन होगी। उधर अन्ना आएंगे तो अन्ना बोलेंगे अन्ना एंदड़ा, तो फिर क्या होगा, सारे टेस्ट झगड़ा करने लगेंगे। तो इस सिचुएशन में मोदी जी ने, यस क्लासेस डेली होंगी, थर्टी डेज क्लासेस डेली होंगी। सो गाइज यहां पर देखो तो ये हर दिन झगड़े होते रहेंगे और मोदी जी के इनके ही झगड़े सॉल्व करते रहेंगे क्या? Dispute between this state and this state, headline, Arnab Goswami आएंगे फिर देखो इसने इसको मारा ऐसे। तो यहां पर गवर्नमेंट बोली यार लॉजिक नहीं बनता है। फिर जो अंजना कश्यप है, अंजना ओम कश्यप, जीएसटी के लिए झगड़ा कर दिया उन स्टेट ने, तो ये पूरा डिस्प्यूट हो जाएगा मार्केट में क्लियर। और न्यूज वाले को ब्रेकिंग न्यूज चाहिए, ब्रेकिंग न्यूज आज कर्नाटका ने महाराष्ट्र को मारा, महाराष्ट्र जीएसटी के लिए मारा, ऐसा चलेगा क्या महाराष्ट्र या डिपार्टमेंट चल सकते क्या? नहीं। तो गवर्नमेंट ने फाइनली सॉल्यूशन दे दिया, रुको भाई हम क्या करेंगे, इसको ना इस डिस्प्यूट को खत्म करने आए हैं और इसका सॉल्यूशन लेकर आए हैं, और वो सॉल्यूशन गवर्नमेंट ने इंडिया में ही है ये सॉल्यूशन, बाकी किसी कौन से भी कंट्री में नहीं है, ये इंडिया में सॉल्यूशन है। आईजीएसटी गवर्नमेंट ने लाया, सीजीएसटी आईजीएसटी के साथ कलेक्ट नहीं किया जाता है गाइस, वेट करो। आईजीएसटी लाया, आईजीएसटी लाया, और आईजीएसटी कौन कलेक्ट करता है? कलेक्शन का काम करता है गवर्नमेंट। कौन सी गवर्नमेंट करती है? सेंट्रल गवर्नमेंट की। आपने कमेंट किया था आईजीएसटी और सीजीएसटी, ये कमेंट आपकी दोनों की गलत है। अगर आप आईजीएसटी कलेक्ट कर रहे हो, इट टू बी अज्यूम आप सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी कलेक्ट कर रहे हो, दोनों कलेक्ट कर रहे हो। Okay, you get it my point, concept clear है? अगर आप, अगर आप सीजीएसटी एंड एसजीएसटी कलेक्ट कर रहे हो, मतलब आईजीएसटी कलेक्ट कर रहे हो, तो इसका मतलब आईजीएसटी एंड एसजीएसटी आप कलेक्ट कर रहे हो। सॉरी सॉरी सॉरी, अगर आप क्या कर रहे हो कलेक्ट, आईजीएसटी अगर कलेक्ट कर रहे हो तो इसका मतलब क्या होता है, आप सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी कलेक्ट कर रहे हो।
तो इसको इंटीग्रेटेड जीएसटी बोला जाता है, integrated GST. So guys okay sir, अब ये रेवेन्यू किसका होगा फिर? अब तो यहां पर ये आईजीएसटी है, ये आईजीएसटी का रेवेन्यू किसका होगा? यहां पर तो डिस्प्यूट कर रहा था महाराष्ट्र गवर्नमेंट और गोवा गवर्नमेंट डिस्प्यूट कर रहा था। यहां पर महाराष्ट्र ने सेल किया था, महाराष्ट्र सेल कर रहा है और गोवा परचेस कर रहा है, गोवा परचेस कर रहा है। तो ये रेवेन्यू जो है वो सप्लायर स्टेट का माना जाएगा, सप्लायर स्टेट का माना जाएगा। कैसे माना जाएगा सप्लायर स्टेट का? इसके दो पार्ट्स किए जाएंगे, सीजीएसटी और ये जीएसटी, ये जीएसटी और ये ये जीएसटी का जो पोर्शन है सप्लायर स्टेट को दिया जाएगा और सप्लायर स्टेट जो भी होगा उसको आईजीएसटी में से जो भी परसेंटेज है 50%, सपोज आपका सीजीएसटी का 9% रेट है, एसजीएसटी का 9% रेट है, तो ये 18% रेट होता है आईजीएसटी का, आईजीएसटी का। अगर आप, अगर आप इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन कर रहे हो, बिटवीन टू स्टेट ट्रांजैक्शन कर रहे हो, तो उस सिचुएशन में यहां पर आईजीएसटी का इस तरह से रेट रहेगा। इसमें कोई डिफिकल्टी, इसमें कोई डाउट? बोलो शुभम जैन, अब बोलो क्लियर है क्या? अब गाइज ये जो स्टेट स्टेट खेले ना हम, स्टेट स्टेट खेलने को क्या किया जाता है? देखो एक स्टेट से दूसरे स्टेट खेले हम, अगर हम विद इन स्टेट ट्रांजैक्शन करते, विद इन स्टेट ट्रांजैक्शन करते हैं और हम विथ डिफरेंट स्टेट ट्रांजैक्शन करते हैं, डिफरेंट स्टेट ट्रांजैक्शन करते हैं, विथ डिफरेंट स्टेट ट्रांजैक्शन करते हैं, तो उस सिचुएशन में इसको बोला जाता है inter, inter state transaction, inter state transaction. MCQ आता है इस पर, ओके, इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन, और इसको बोला जाता है इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन, इसको बोला जाता है इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन। मैं आगे से बोलूंगा इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन है, समझ लेना, इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन है, समझ लेना। ओके, क्लियर हो गया, इसमें कोई कंफ्यूजन? ओके चलो आगे, ये हो गया इंट्रा। सर सर सुनो, ये जो सेल होता है इसको बोला जाता है जीएसटी में सप्लाई, सप्लाई बोला जाता है। जो सेल होता है, सेल को रिप्लेस किया जाता है टेंडर्ड वर्ड से, इसको टेंडर्ड वर्ड को बोला जाता है सप्लाई। सेल नहीं बोलेंगे जीएसटी में, सप्लाई बोलेंगे। सप्लाई क्या करते हो आप? सर्विस और गुड्स। सप्लाई क्या करते हो? सर्विस और गुड्स। ओके, क्लियर हो गया। Now guys अब देखो, सुनो मेरी बात। अब जो ये जो सेलर है, ये सेलर है और दूसरा ये जो बायर है, इसको क्या बोला जाता है? सेलर को बोला जाता है जीएसटी में सप्लायर, सप्लायर और बायर को जो भी बायर होगा उसको बोला जाता है रिसिपिएंट, उसको बोला जाता है रिसिपिएंट। कंसेप्ट क्लियर है, कंटेंट क्लियर है, इसमें कोई कंफ्यूजन है मुझे अपडेट करो, डरो मत। यहां तक क्लियर है। विद इन स्टेट को क्या बोला जाता है? इंट्रा स्टेट बोला जाता है। विद डिफरेंट स्टेट को क्या बोला जाता है? इंटर स्टेट बोला जाता है। इंटर स्टेट मतलब between two state, between two state, between two state बोला जाता है। और ये विद इन स्टेट, इसमें किसी को डाउट, किसी को कंफ्यूजन है क्या? Anyone, you can ask me your question on comment box. Anyone, अभी तक के डिस्कशन में कोई कंफ्यूजन है क्या? बाकी सब भूल जाओ, झगड़ा वगैरह भूल जाओ, यहां तक क्लियर हो गया? ओके, चलो आगे आगे। नाउ गाइस, <clears throat> यहां तक हो गया क्लियर आपका। अभी तक हमने कंसेप्ट क्या डिस्कस की, अभी तक हमने क्या क्या डिस्कस किया, मैं एक बार कंसेप्ट रिप्लेस करता हूं, कंसेप्ट रिप्लेस करता हूं। जीएसटी में टैक्स किस तरह, जीएसटी में टैक्स कौन सा कौन सा होता है? सीजीएसटी कौन कलेक्ट करता है? चार्ज बनाओ, CGST central government, CGST SGST कौन कलेक्ट करता है? State government. IGST कौन कलेक्ट करता है? Central government. यूटीजीएसटी कौन कलेक्ट करता है? Union territory. ये कलेक्शन होता है इनका, ये कलेक्शन ये कहीं भी आपको नहीं मिलेंगे चार्ज। मॉडल देखो, कहीं भी देखो आपको नहीं मिलेंगे। लिखो कलेक्शन जीएसटी टैक्स, सीजीएसटी कौन कलेक्ट करता है? Central government. SGST state government, IGST again central government. उसको बाद बांटा जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट में और स्टेट गवर्नमेंट में, मगर कलेक्शन का राइट आईजीएसटी टू, हाँ वो किया ना मैंने, किया ना, आईजीएसटी टू सीजीएसटी कर दिया, एंड यूटीजीएसटी ये हो गया। ओके, कलेक्शन करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट, मगर बांटेगा बाद में दोनों को, दोनों को दे दी जाएगा। सो ये चार्ज वन हो गया। अब देखो, अब जो ट्रांजैक्शन है, ट्रांजैक्शन विद इन स्टेट करते हो तो उसको क्या बोला जाता है? विद इन स्टेट बोलते करते हो तो उसको क्या बोला जाता है जीएसटी में? अगर उसके बाद विथ डिफरेंट स्टेट ट्रांजैक्शन करते हो तो उसको क्या बोला जाता है जीएसटी में? विथ डिफरेंट स्टेट बोलते हैं तो उसको क्या बोला जाता है? स्वाहा करो इधर, बोलो।
चलो गाइस बोलो फटाफट क्या होगा within state and with different state. यहां पर बोला जाता है इंटर स्टेट या इंट्रा स्टेट, इंट्रा स्टेट या इंटर स्टेट, एनीवन? यहां पर बोला जाता है inter state, okay, inter state supply. अब मैं सेल नहीं बोलूंगा, सप्लाई बोलूंगा, सेल नहीं बोलूंगा। सेल को रिप्लेस कर दिया स्टैंडर्ड वर्ड में जीएसटी में, सप्लाई, राइट ना। इसको सेल नहीं बोलूंगा, अब सप्लाई बोलूंगा। और दूसरी चीज इंटर, इंट्रा स्टेट है, <clears throat> ओके, तो ये हो गया आपका इंट्रा स्टेट सप्लाई। यहां तक क्लियर है? ओके, तो ये दो दूसरा कंसेप्ट देखा, दूसरा कंसेप्ट देखा। उसके बाद हमने क्या देखा, सप्लायर किसको बोलते हैं जीएसटी में? सप्लायर जो भी सेल करता है, सर मैं मैन्युफैक्चरिंग करता हूं, मैं होलसेलर हूं, मैं डिस्ट्रीब्यूटर हूं, मैं रिटेलर हूं, तो कुछ भी रहे जीएसटी में तू सेल करता है ना, तो तेरे को सप्लायर बोला जाता है, तेरे को सप्लायर बोला जाता है। सर सुनो मेरी बात, मैं रिसिपिएंट कब बन जाता हूं? रिसिपिएंट अगर तू परचेस करता है तो उस सिचुएशन में तू रिसिपिएंट बन जाएगा। ओके, और इसको बोला जाता है जो भी सप्लाई करते हो, इसमें सप्लाई में क्या आएगा आपका? goods and service. इसमें क्या आएगा? goods and service. किसी को बताना मत, goods and service. ओके, यहां तक डिस्कशन किया हमने, यहां तक डिस्कशन किया। अब गाइस और एक कंसेप्ट, और एक कंसेप्ट, कोई क्वेश्चन है इस पर? बेसिक में कोई कंसेप्ट क्वेश्चन है? बेसिक में कोई कंफ्यूजन है, क्वेश्चन है? सर इंडिया में जो जीएसटी लॉ आया है ना, इंडिया में जो जीएसटी लॉ आया है ना, उसको मैनेज कौन करता है? उसको मैनेज कौन करता है? इंडिया में जो जीएसटी लॉ है उसको मैनेज कौन करता है? किसी को पता है इसका आंसर? उसको मैनेज कौन करता है? हम्म, एनीवन, कोई बता सकता है? फाइनेंस मिनिस्टर। ओके, मेरे पास एक आंसर आ रहा है फाइनेंस मिनिस्टर।
अल्टीमेटली आप गवर्नमेंट बोलना चाहते हो क्या? गवर्नमेंट मैनेज करता है। ओके, इसको मैनेज करने के लिए हमने बनाया एक काउंसिल, एक काउंसिल बनाया, उसको जीएसटी काउंसिल बोला जाता है, उसको बोला जाता है जीएसटी काउंसिल बोला जाता है। हमने बनाया एक काउंसिल, उसको जीएसटी काउंसिल बनाया जाता है for the purpose of management of GST. Sir, sir इसमें कौन-कौन होता है, कैसे कैसे दिखता है और क्या-क्या काम करता है? अरे सुनो, किसी को मत बताना, आज मैं बताने वाला हूं आपको इस सेशन में, ध्यान से सुनना। इसका जो चेयरपर्सन होता है ना, वो चेयरपर्सन होता है फाइनेंस मिनिस्टर। जो इसका चेयरपर्सन होता है ना, वो होता है आपका फाइनेंस मिनिस्टर। फाइनेंस मिनिस्टर आपका चेयरपर्सन होता है। सर इसके मेंबर कौन होते हैं फिर? मेंबर कौन होते हैं? इसके मेंबर जो होते हैं state representative, state representative, state representative होते हैं। सर ये स्टेट रिप्रेजेंटेटिव मतलब कौन? हु, कौन होते हैं वो? जो इकोनॉमिक्स मिनिस्ट्री होती है ना, जिस तरह से state finance minister, state finance minister इसके मेंबर होते हैं, मिनिस्टर इसके मेंबर होते हैं। समझा? जीएसटी को मैनेज कैसे किया जाता है? जीएसटी को मैनेज कैसे किया जाता है? जीएसटी को मैनेज करने के लिए हमने जीएसटी काउंसिल बनाई। सर ये काउंसिल कहां पे बनाई आपने? काउंसिल कहां पे बनाई? जीएसटी को मैनेज करने के लिए आपने जीएसटी काउंसिल कहां पे बनाई? हमने जीएसटी काउंसिल बनाई आर्टिकल 279 ए में बनाई। ये आर्टिकल कहां पे होता है sir? Constitution of India, constitution of India यहां पर होता है। इसके लिए हमने ये अमेंडमेंट किया, आर्टिकल को अमेंडमेंट किया और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड, कॉन्स्टिट्यूशन का सहारा लेकर आर्टिकल 279 अकॉर्डिंग के हमने क्या बनाया? जीएसटी काउंसिल बनाई, जीएसटी काउंसिल बनाई। ओके, और जीएसटी काउंसिल का स्ट्रक्चर इस तरह से बनाया।
जीएसटी काउंसिल का स्ट्रक्चर इस तरह से बना। इसमें किसी को कंफ्यूजन है क्या? ज्यादा सोचो मत। सर मैं ऐसे चार्ट्स लिख तक सकता हूं क्या, एग्जाम में क्वेश्चन आए तो बिंदास लिखो। आपका यहां पर एक, यहां पर आपकी कंसेप्ट क्लियरिटी चेक की जाती है। यहां पर ये फाइनेंस मिनिस्टर होता है, ये मेंबर होता है, ऐसे 10-12 लाइन में लिखोगे कुछ फायदा नहीं है। जितना होता है उतना आप स्पैट जो भी है शॉर्ट एंड स्वीट फॉर्म में लिखो, आंसर करेक्ट कर, यानी कि आंसर आपका परफेक्ट रहेगा। ओके सर, ये जीएसटी काउंसिल क्या करती है, इसको कुछ काम दिया है क्या? क्वेश्चन है। जीएसटी काउंसिल क्या करती है सर, क्या करती होगी जीएसटी काउंसिल? क्या करती है सर? जीएसटी काउंसिल डिस्कस करती है rate of tax, rate of tax. Wow, number 1 rate of tax discuss करना। नंबर 2 क्या करती है sir GST council? Exemption discuss करना कि किस एरिया को एग्जम्पशन करना है, किस एरिया पर टैक्स लगाना है, एग्जम्पशन डिस्कस करना। और नंबर 3 क्या कर दिया sir GST council? Number three, number 3 threshold limit discuss करना, थ्रेशोल्ड लिमिट, थ्रेशोल्ड लिमिट डिस्कस करना। ओके, थ्रेशोल्ड लिमिट डिस्कस करना। नंबर 4 लिखो यहां पर, please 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 लिखो, जिंदगी में इतना स्वीट और शॉर्ट नोट्स कहीं नहीं मिलेंगे आपको, लिखो। उसके बाद यहां पर <clears throat> थ्रेशोल्ड हो गया, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, जो भी झगड़ा होता है किसमें होता है, एक तो मैं सप्लायर हूं या मैं सेलर हूं, सप्लायर और गवर्नमेंट के बीच में झगड़ा होता है, उसको रिजॉल्व करना। उसके बाद जीएसटी लेजिस्लेशन इंक्लूडिंग नोटिफिकेशन, और नोटिफिकेशन देना, ये इस तरह से काम करो, इसका इस तरह से रेट डिसाइड किया जाएगा, इस तरह से ये, ये जीएसटी काउंसिल काम करती है, जीएसटी काउंसिल काम करती है। सर ये जीएसटी काउंसिल जो है इसको इंडिया में कब बनाया गया, इंडिया में कब, ये एक और एमसीक्यू आ सकता है। जीएसटी काउंसिल कब कॉन्स्टिट्यूशन, इसको कब इंडिया में लाया गया या इंडिया में इसको कब से यहां पर हमें ये किया गया, एक्टिव किया गया इसमें। जीएसटी काउंसिल इंडिया में फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूशन, इंट्रोड्यूस किया 15 सितंबर, 15 सितंबर, कब? 15 सितंबर। यस यस, डेली लाइव क्लास होगा, डेली लाइव क्लास 15 सितंबर 2016 इंडिया में फर्स्ट टाइम जीएसटी काउंसिल का इंट्रोडक्शन दिया गया, आर्टिकल अमेंडमेंट कर दिया, इसका अमेंडमेंट किया एज पर आर्टिकल, 101, सॉरी 101 अमेंडमेंट कर दिया कॉन्स्टिट्यूशन में। 101 अमेंडमेंट करके इसको क्या कर दिया, इसका कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया में, जीएसटी काउंसिल का कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया में कर दिया। इसमें कोई कंफ्यूजन? जीएसटी काउंसिल बता दिया, जीएसटी काउंसिल में चेयरपर्सन फाइनेंस मिनिस्टर होता है, मेंबर जो होते हैं स्टेट रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। स्टेट रिप्रेजेंटेटिव मतलब आपके स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर मेंबर बन सकते हैं जीएसटी काउंसिल की। जीएसटी काउंसिल की वैलिडिटी क्या है? कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी है। Validity as per section, article, section मत बोलना, आर्टिकल 289 ए के अकॉर्डिंगली है जीएसटी काउंसिल की वैलिडिटी। जीएसटी काउंसिल क्या करती है? ऐसे आराम से मीटिंग लेने का, चाय पीने का, कॉफी लेने का, ऐसा नहीं करती है। जीएसटी काउंसिल आराम से रेट डिसाइड करती है, एग्जम्पशन डिसाइड करती है, थ्रेशोल्ड डिसाइड करती है, डिस्प्यूट रिजोल्यूशन करती है, नोटिफिकेशन देती है regarding to D GST. Sir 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 सुनो मेरी बात, जीएसटी काउंसिल इंडिया में कब कॉन्स्टिट्यूशन की गई? जीएसटी काउंसिल को 15 सितंबर 2016 को फर्स्ट टाइम इंडिया में इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। एनी क्वेश्चन, एनी डाउट? इसमें किसी को क्वेश्चन है, डाउट है, बोलो बोलो। हम्म, लिखा, चार्ट्स लिखा, मम्मी कसम चार्ट्स मिस किया ना, मार्क दो मिस हो जाएँगे। देखो इज्जत से लिखो, स्वेर टू मार्क्स मिस हो गए जाएँगे। वन थाउजेंड प्लस मेरे को यहां पर मार्कशीट आई है, वन थाउजेंड प्लस मेरे को मार्कशीट आई है। ओके, कोई क्वेश्चन इस पर? कोई क्वेश्चन इस पर? अब सर हमने सुना है जीएसटी जो है, हमने सुना है जीएसटी जो है वो जीएसटी क्या है? हमने सुना है जीएसटी डबल टैक्सेशन। अच्छा, ये डुअल टैक्सेशन क्या होता है सर? जीएसटी मतलब एक फोन में दो सिम, एक फोन में दो सिम, ऐसा ना डुअल सिम वाला मोबाइल लेते हैं आज परचेस करते हो, आईफोन वाला नहीं देता है वो फैसिलिटी, मगर वो जीएसटी दे रहा है। डुअल जीएसटी होता है क्या? जीएसटी, जीएसटी आपको डुअल जीएसटी है ऐसा बोलता है। मैं डुअल जीएसटी हूं, मतलब इस है क्या रियलिटी में है क्या डुअल जीएसटी? कोई बता सकता है? एनीवन? डुअल जीएसटी कंसेप्ट क्या है सर? बताओ, क्वेश्चन आएगा तो हम लिख सकेंगे इसमें। बताओ बताओ सर बताओ। चलो बोलो फटाफट, डुअल जीएसटी क्या होता है? डुअल जीएसटी मतलब सीधी बात, नो बकवास, सीजीएसटी में आपको जीएसटी में डुअल जीएसटी मिलेगा, एक तो सीजीएसटी, एसजीएसटी, ये लगाकर इनवॉइस बनाना होगा, ये लगाकर इनवॉइस बोल लगाना पड़ेगा। That's means your dual GST. Sir sir सुनो मेरी बात, हम ना यूनियन टेरिटरी में रहते हैं, आप क्या करोगे? लक्षद्वीप यूनियन टेरिटरी में रहते हैं हम, आप क्या करोगे? क्या बिगड़ेंगे हमारा? कुछ नहीं बिगड़ेगा आपका। आपको यहां पर सीजीएसटी एंड यूटीजीएसटी, यूटीजीएसटी ये लगाया जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? ये होता है डुअल जीएसटी। अरे बोलो बोलो, यूटीजीएसटी, ओके, यूटीजीएसटी। किसी को डाउट है? Any one, any types of question? और आईजीएसटी, आईजीएसटी मतलब ही क्या हो रहा है? CGST plus SGST, CGST plus SGST. Anyone, any types of question? Sir, sir सुनो मेरी बात, सर जीएसटी में हायर टैक्स रेट क्या है? हायर टैक्स रेट क्या है? हायर टैक्स रेट जीएसटी में सर क्या है? ओके, और एक क्वेश्चन आपका, सर जीएसटी में हायर टैक्स रेट क्या है? गाइस जीएसटी में हायर टैक्स रेट आपको दिया गया है, अगर आप सीजीएसटी या जीएसटी कलेक्ट करते हो तो वो 20% सीजीएसटी का रहेगा और 20% एसजीएसटी का रहेगा। Higher tax rate, higher tax rate ये रहेगा। ओके, 20, हाँ you, sir union भी पहले कलेक्ट, नहीं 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 नहीं, यूटीजीएसटी सेपरेट लगाया जाता है ना। हाँ, यूनियन के साथ एक यूनियन दूसरे यूनियन, नहीं, यूनियन भी पहले सेंट्रल कलेक्ट करती है, देन यूटीजीएसटी में नहीं ना, ऐसा नहीं ना, यूटीजीएसटी लगाना के इनवॉइस बनाया जाता है। आईजीएसटी सेपरेट हमारा ये है, इनोवेशन है, ओके, आईजीएसटी सेपरेट हमारा ये है, ये कंसेप्ट है। यहां पर तो आपका सेपरेट इस तरह से इनवॉइस बनेगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। सो रेट जो है हायर आपका जीएसटी में कितना है गाइस, ध्यान से सुनो, एमसीक्यू। रेट जो है हायर कितना है, 20% है। किसका रेट हायर 20% है? सीजीएसटी का 20% हायर रेट। सीजीएसटी का हायर रेट क्या है, सुनो मेरी बात, 20%। एसजीएसटी का हायर रेट क्या है, 20%। और यूटीजीएसटी का हायर रेट क्या है, 20%। Now guys, now now guys, अब आईजीएसटी का क्या होगा, आईजीएसटी का हायर रेट क्या होगा, आईजीएसटी का हायर रेट क्या होगा, कोई बताए, आईजीएसटी का हायर रेट क्या होगा? एनीवन, एनीवन? हाँ, इंग्लिश के आपको सेपरेटली वीडियो मिल जाएंगे। What is the higher rate of IGST? Higher rate of IGST, हम्म, बोलो हायर रेट क्या होगा आईजीएसटी के लिए, कोई तो बताएं, anyone? 20%, are you agree with me this comments? 20% higher rate of IGST 20%. Guys देखो आईजीएसटी कलेक्ट कैसे किया जाता है, हाउ आईजीएसटी कलेक्ट किया जाता है 20% सीजीएसटी को ऐड करके, 20% एसजीएसटी को ऐड करके, दोनों को मिलाकर आईजीएसटी कलेक्ट किया जाता है। It's means directly indirectly the rate of IGST is equal to 40%. Higher rate of IGST 40%. That's it's. समझ में आया? कोई कंफ्यूजन इसमें? हाँ बोलो, समझ में आया? कोई कंफ्यूजन इसमें? हम्म, एनीवन?
40% आईजीएसटी का रेट 40%। ओके, सो हो गया ये, हो गया ये। Now guys next concept, next concept आपका है, नेक्स्ट कंसेप्ट आपका है what is exact meaning of one nation one tax? One nation one tax, GST को वन नेशन वन टैक्स क्यों बोला जाता है? वन नेशन वन टैक्स क्यों बोला जाता है जीएसटी को? क्वेश्चन आएगा। वन नेशन वन, आ, आप एक बार कमेंट मुझे अगेन कर दो ना, एक बार मुझे कमेंट कर दो, मुझे नहीं समझा क्या वो बोल रहे हैं आप, प्लीज। तो वन नेशन वन टैक्स का मीनिंग क्या होता है? अरे कोई तो बताएँ। One nation one tax. Arunal, आपका कमेंट एक बार और करो ना, मुझे समझ में नहीं आ रहा है आप क्या पूछना चाहते हो। वन नेशन वन टैक्स का मीनिंग क्या होता है? वन नेशन वन टैक्स का मीनिंग होता है गाइस, पहले क्या था, पंजाब का अलग टैक्स, महाराष्ट्र का अलग टैक्स, सब खिचड़ी हुआ करता था, सब खिचड़ी। 15-16 टैक्स थे, 20 ऐसे टैक्स थे, हर एक जगह पर अलग अलग टैक्स था। तो अब उस टैक्स को कलेक्ट करते करते क्या कर दिया, इसको मर्ज कर दिया और उसका बना दिया गुड्स। गुड्स और जो सर्विसेज थी, सर्विसेज थी उसको बना दिया सर्विस। तो goods and service tax. Sir ये goods and service tax आने से क्या हुआ, सेम रेट आपके ऑल ओवर इंडिया में आए, सेम रेट। आप कहीं पर भी प्रोडक्ट या गुड्स ले लोगे तो हर एक जगह पर वही प्रोडक्ट वही गुड्स सेम रेट को मिलता है, वही प्रोडक्ट वही सभी जगह पर सेम रेट को, कोई भी डिफिकल्टी नहीं, वहाँ पर रेट सेम रहेगा आपका। So that's means one nation one tax. तो वन नेशन वन टैक्स में क्या बोला जाता है आपको, तो वन नेशन वन टैक्स में ये जो जीएसटी है applicable to all over India. Okay, IGST explain करना है आपको, ठीक है एक्सप्लेन करता हूं, वेट ये एक बार एक्सप्लेन करने दो, आईजीएसटी एक्सप्लेन करता हूं। सो गाइस वन नेशन वन क्या होता है ये यहां पर एक्सप्लेन करो। वन नेशन वन टैक्स क्या होता है, हम्म, तो यहाँ पर आप कहीं भी जम्मू कश्मीर जाओ, हरियाणा जाओ, मध्य प्रदेश जाओ, वही rate, one nation one rate, ये हो गया जीएसटी का। ओके, जीएसटी का वन नेशन वन, और applicable to all over India कर दिया, applicable to all over India, even Jammu and Kashmir भी एप्लीकेबल कर दिया। So that's means basic one nation one. मुझे आईजीएसटी के लिए कमेंट आई है, आईजीएसटी का मैं एक्सप्लेन करता हूं कि आईजीएसटी क्या होते हैं। देखो गाइस, सीजीएसटी में देखो आईजीएसटी, आईजीएसटी है। आईजीएसटी कब कलेक्ट किया जाता है? जब सप्लाई होता है डिफरेंट स्टेट से, सप्लाई होता है डिफरेंट स्टेट से, मतलब इसको बोला जाता है इंटर स्टेट सप्लाई। इंटर मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाना, इंटर स्टेट सप्लाई। ओके, ये होता है डिफरेंट स्टेट सप्लाई, हम इजी वे में बोल सकते हैं उसको इंटर स्टेट सप्लाई बोलते हैं। अब गाइस जब आप आईजीएसटी लगाते हो, आईजीएसटी मीनिंग, आईजीएसटी का मीनिंग क्या होता है? सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी। बस अब ये दोनों स्टेट गवर्नमेंट झगड़ा कर रहे थे, इसलिए हमने इसको आईजीएसटी बोला और इसका कलेक्शन का राइट सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दिया। अगर सीजीएसटी और एसजीएसटी होता तो उसका रेट नाइन परसेंट, नाइन परसेंट होता। वही आईजीएसटी लाते हैं तो ये दोनों को मिलाकर रेट क्या करते हैं, इसको कंसोलिडेट करते हैं और ये रेट बन जाता आपका एटीन परसेंट, ये रेट बन जाता एटीन परसेंट। अगर इसका हायर रेट सीजीएसटी और एसजीएसटी का ट्वेंटी परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट है, तो आईजीएसटी का रेट कितना होना चाहिए? Forty percent. हाई जीएसटी का हायर रेट कितना होना चाहिए? Forty percent. आपको समझा मेरा कंसेप्ट? अब क्लियर है कंसेप्ट? ओके, कोई कंफ्यूजन इसमें? कोई कंफ्यूजन है अभी? चलो हो गया ये, हो गया ये कंसेप्ट क्लियर। नाउ गाइस, अब जीएसटी इंडिया में कैसे लाया, कब लाया और इंडिया में जीएसटी क्यों लाया? ओके, अब आ जाते हैं थोड़ा सा अपने मॉड्यूल पर। मॉड्यूल पर आ जाते हैं। जो मॉड्यूल है सीए वालों स्टूडेंट, सीए स्टूडेंट के लिए भी टेंशन नहीं लेना है, same language, same content, same explanation है। सो आपने भी डरने की जरूरत नहीं, सीएस वालों ने भी डरने की जरूरत नहीं।
ओके, सो गाइज बेसिकली मैंने डिफरेंट डिस्कस किया स्टार्टिंग में स्टेट एंड इनडायरेक्ट टैक्स का, उसके साथ साथ यहां पर आते हैं थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं जीएसटी के बारे में। गाइज जब जीएसटी इंडिया में लाना था तो जीएसटी लाने के लिए क्या करना पड़ा, गवर्नमेंट को कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने पड़े, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली इंडिया में एक्ट लॉ पास किया जाता है। ओके, तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 101 की 2016 में, सर आप बुक से पढ़ रहे हो यार, इतना कंसेप्ट मुझे बुक से पढ़ाने दो, बाकी कुछ भी बुक से नहीं पढ़ूंगा, मुझे इतना समझाने दो बस बुक से। तो उस सिचुएशन में constitution amendment bill 2000 will received assent president 8 सितंबर 2008। तो जब भी आपने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1 किया, वन फर्स्ट अमेंडमेंट 2016 में, तो उसका कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल 2000 बिल के लिए हमने 122 अमेंडमेंट किया। ओके, और जीएसटी को लेवी करने के लिए हमने 101 अमेंडमेंट किया, ये ध्यान में रखना। तो उस पर असेंट मिली आपको, कब असेंट मिली उसको, 8 सितंबर को प्रेसिडेंट के असेंट मिली। ओके बाद उसके बाद constitution 101 amendment 2016 was enacted 8 September 2006, the following significant amendment. उसके साथ हमने कुछ सिग्निफिकेंट अमेंडमेंट की। नंबर 1, हमने क्या कर दिया, कॉन्करेंट पावर। कॉन्करेंट मतलब क्या होता है, कॉन्करेंट मतलब क्या होता है, सीमेंट और कंक्रीट कब बोलते हैं हम, सीमेंट, गीटी और जो रबड़ी होती है उसको मिक्स करने के बाद कॉन्करेंट बोलते हैं। तो ये कॉन्करेंट क्या होता है, कॉन्करेंट मतलब पावर किसको किसको दे दी, सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दी प्लस स्टेट गवर्नमेंट को दे दी, दोनों को दे दी। मतलब इस पर कॉन्करेंट पावर है दोनों की। अगर आप जीएसटी लगाना चाहते हो तो आपकी कॉन्करेंट पावर है, दोनों भी उसका रेवेन्यू ले सकते हो। That's means कौन, concurrent power and state legislature make law governing goods and service, it's means will, will dual control state and central. इसके साथ साथ कॉन्करेंट पावर में यह बोला गया कि हम जो लॉ ला रहे वो डुअल कंट्रोल होना चाहिए, एक स्टेट का और एक सेंट्रल का। दूसरा, दूसरा, दूसरा स्टेट लेजिस्लेटिव और सेंट्रल गवर्नमेंट को दोनों को पावर दी है इसमें। ओके, उसके साथ साथ जीएसटी लेवी करना है इंडिया में, तो आर्टिकल 246 ए के अकॉर्डिंगली हमने क्या किया, ये आर्टिकल ध्यान में रखना, आर्टिकल 246 के अकॉर्डिंगली हमने अमेंडमेंट कर दिया। कहां पर अमेंडमेंट कर दिया, कॉन्स्टिट्यूशन में। सर पहले यहां पर लेवी था टैक्स 246 के अकॉर्डिंगली आप टैक्स कलेक्ट कर सकते थे, टैक्स कलेक्ट कर सकते थे, इसको क्यों यूज नहीं किया आपने? 246 के अकॉर्डिंगली आपको कलेक्शन का पावर है सेंट्रल गवर्नमेंट का, मगर यहां पर यह क्यों लाया? क्योंकि यहां पर यह कॉन्करेंट था, कॉन्करेंट पावर था, तो गवर्नमेंट का ये जो है ये काम नहीं कर पाया आर्टिकल 246 वाला, इसलिए गवर्नमेंट ने इसको लाया। इसको लाने के बाद इसमें क्या कर दिया, parliament will legislative every state, तो इसमें इन्होंने C G S T, S G S T, I G S T, U T G S T, इस तरह से इसके एक्ट पास किए, इस तरह से इसके एक्ट पास किए। और I G S T law will, uh, apportionated between state, uh, central and state manner provided by parliament by law their recommendation of GST council, इसमें ये कर दिया। आर्टिकल 246 क्यों लाया, 46 ए लाया इसलिए क्योंकि हमें यहां पर दोनों कॉन्करेंट पावर देने थे, और आर्टिकल 246 है उसमें लेवी है, टैक्स लेवी करने का पावर है, बट स्टिल वो कॉन्करेंट पावर नहीं देता था, इसलिए इसको यूज नहीं किया, इसको अमेंड कर दिया हमने, दैट्स इट। देन हमने एक और अमेंडमेंट कर दी, अमेंडमेंट कर दी यहां पर ये 269 ए की अमेंडमेंट कर दी, 269 ए की अमेंडमेंट कर दी। 269 था कस्टम एक्ट में, ओके, 269 था कस्टम एक्ट में, ये कस्टम एक्ट का है, provide imports goods and service custom act में जो 269 है, come provide that import service goods will be deemed supply goods and service in both course inter, interstate, interstate. और ये तो इंपोर्ट आप करते हो कोई भी सर्विस आउटसाइड इंडिया इंपोर्ट करते हो गुड्स और सर्विस, तो 269 काम करता था, मगर यहां पर ये आर्टिकल भी काम नहीं कर पाया क्योंकि कॉन्करेंट पावर थी, तो इसलिए हमने जो भी इंपोर्ट सर्विस है इसके लिए क्या कर दिया, इसको बोला अगर आप इंपोर्ट करते हो कुछ भी आउटसाइड इंडिया तो उसको आईजीएसटी कंसीडर किया जाएगा और उसको इंटर स्टेट सप्लाई बोला जाएगा with in two different state. अगर कोई भी आप जीएसटी आने के बाद कोई भी सर्विस इंपोर्ट करते हो आउटसाइड इंडिया से, मैं किसी फॉरेन के स्टूडेंट को टीचिंग कर रहा हूं, मैं सर्विस इंपोर्ट कर रहा हूं, sorry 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 गलत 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 गलत, मैं कोई भी सर्विस इंपोर्ट करता हूं तो उस सिचुएशन में आईजीएसटी लगने वाला है। एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट मतलब इंडिया में लाना, एक्सपोर्ट मतलब इंडिया के बाहर भेजना, इंपोर्ट कर रहा हूं बाहर से, मैं सर्विसेज ले रहा हूं किसी फॉरेनर से, मैं क्लासेस वगैरह ले रहा हूं, सो दैट्स मीन्स उसको आईजीएसटी कंसीडर करना है। ओके, ये गलती हो गई मेरी इंपोर्ट सर्विस के लिए। जब आप इंपोर्ट सर्विस करते थे बिफोर जीएसटी तो सीवीडी लिखती थी, सीवीडी, सीवीडी लगती थी और स्पेशल सीवीडी लगती थी।
सीवीडी लगती थी। सीवीडी मतलब कस्टम वैल्यू एडेड ड्यूटी, वो लगती थी। तो उसके रिप्लेसमेंट करके हमने इसको रिप्लेसमेंट करके स्पेशल सीवीडी को रिप्लेसमेंट करके हमने वहां पर क्या कर दिया, आईजीएसटी। अगर मैं कोई भी आउटसाइड इंडिया से इंपोर्ट करता हूं तो उस सिचुएशन में आप मुझे सीवीडी नहीं लगेंगी, अब मुझे क्या लगेंगी, आईजीएसटी लगेगी। ये समझा? डिफरेंट स्टेट कंसीडर किया जाता है इंपोर्ट को भी। मेरे यहां पर गलती हुई थी, मैंने इंपोर्ट का थोड़ा सा इंटरप्रिटेशन गलत किया था, मगर मैंने करेक्ट कर दिया। आपने नहीं बोलना सर, ओके। नाउ गाइस, और एक यहां पर देखो, और एक इंपॉर्टेंट है कि जीएसटी जो होता है वो किस पर लगता है, कैसे लगता है, क्या लगता है। जीएसटी में कुछ प्रोडक्ट को यहां पर क्या कर दिए, आज भी एक्साइज ड्यूटी चालू है, आज भी एक्साइज ड्यूटी चालू है उस प्रोडक्ट पर, आज एक्साइज ड्यूटी चालू है। वो प्रोडक्ट कौन से हैं? पेट्रोल का दाम क्यों बढ़ रहा है? एक्साइज ड्यूटी है, वैल्यू एडेड टैक्स है। एक्साइज के साथ साथ आपको देखो इंडिया रिप्लेस फॉलोइंग प्रोडक्ट, इसको आज भी ये कर दिया है। Petroleum, high speed diesel, motor spirit, natural gases आज इतना बढ़ रहे हैं। Aviation fuel, tobacco and tobacco product, इस पर आज भी एक्साइज ड्यूटी लगती है इनके मैन्युफैक्चरिंग पर। उसके साथ साथ इस पर वैल्यू एडेड टैक्स भी लगता है, सीएसटी भी लगता है, सब कुछ टैक्सेस जो पहले टैक्सेस थे वो आज भी, पेट्रोल पचास रुपए अगर है उस पर twenty percent excise, twenty percent VAT. ये वैट मैंने बताया था इस तरह से बढ़ता है। हाँ, क्लासेस अटकती इसलिए क्योंकि कनेक्शन वीक हो गया था, अब नहीं होगा, अब नहीं होगा। ओके, तो इस सिचुएशन में natural gas, aviation fuel, okay, इस पर आज जीएसटी लेवी नहीं की जाती है, इस पर आज जीएसटी लेवी नहीं की जाती है, ये ध्यान में रखना। और इस दूसरी चीज, ये एक्साइज ड्यूटी कौन कलेक्ट करता है इस पर, पेट्रोल और पेट्रोलियम प्रोडक्ट पर एक्साइज ड्यूटी कलेक्ट कौन करता है इस पर? आराम से सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करता है, आराम से सेंट्रल गवर्नमेंट इस पर एक्साइज ड्यूटी कलेक्ट करता है। नाउ गाइस, यही प्रोडक्ट पर, यही प्रोडक्ट पर आज भी स्टेट क्या कलेक्ट करता है, state value added tax collect करता है। अभी, आ, अभी क्लियर है? अभी नेटवर्क इशू हुआ था उसके वजह से शायद प्रॉब्लम हुआ, अभी क्लियर है क्या? ब्रेक नहीं हो रहा है वीडियो? ओके, तो इस सिचुएशन में आज भी यहां पर वैल्यू एडेड मतलब आपके ये जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है उस पर आज भी, आज भी एक्साइज ड्यूटी सेंट्रल गवर्नमेंट करता है, वैल्यू एडेड टैक्स ये, ये कलेक्ट करता है। दोनों भी ब्लेम करते हैं एक दूसरे पर। गाइस, ये ब्लेम करने का काम अगर ये छोड़ेंगे और इसको जीएसटी में जोड़ेंगे तो शायद पेट्रोल सिक्सटी रुपीज पर लीटर मिलेगा, नहीं करेंगे।
हमें नहीं करना है, हम भी कलेक्ट करेंगे, हम भी खाएँगे, हम और तुम भी खाएँगे, और फिर बोलेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट ने कम करना चाहिए। कैसे कम करेगा? वैल्यू एडेड टैक्स तुम कलेक्ट कर रहे हो ना नीचे से, आराम से, चुपके से। सेंट्रल गवर्नमेंट पर्दे में रहकर काम करता है, स्टेट गवर्नमेंट आगे। सो ये थोड़ा सा नाइंसाफी हो रही है इसमें, बट स्टिल देखेंगे। आप में से कोई फाइनेंस मिनिस्टर बन जाएगा ना तो पहले इन प्रोडक्ट को जीएसटी में लाना, ताकि गरीब लोगों की जिंदगी सुधर जाए हमारे जैसी। However GST council, GST council recommended करेगा, जो हमने बताया, डिस्कस किया कि कौन से प्रोडक्ट को कब जीएसटी में लाना है, वो जीएसटी काउंसिल का डिसीजन रहेगा। ओके गाइस, अब जीएसटी बिल इंडिया में कब आए? फॉलोइंग बिल बिकम अ एक्ट, कब इंडिया में एक्ट बने? जीएसटी, uh, सर्विस टैक्स बिल 2017, ये 2017, 2017 सभी बिल 2017 के थे। Central goods and service tax bill 2017, integrated goods and service tax 2017, union territory goods and service tax 2017 and goods and service tax compensation state ये 2017, ये सभी बिल यहाँ पर क्या किए गए हैं, यहाँ पर लाए गए हैं। ओके, और एक, और एक आर्टिकल, और एक आर्टिकल आपको ये वाले पता है जिन्होंने इकोनॉमी को संभाला था लॉकडाउन में, उन लोगों के लिए भी जीएसटी में आर्टिकल है। कितने महान लोग हैं ये वाले, पता होते ना। हम्म, ऐसे ऐसे वो रास्ते पे डांस करते हैं पानी पीने के बाद, वो उनको भी यहाँ पर क्या किया गया है, उनके लिए एक आर्टिकल है, आर्टिकल थ्री थ्री सिक्सटी सिक्स। तो उसके अकॉर्डिंगली अल्कोहल और इस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा, एक्सेप्ट अल्कोहल और लिकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन, उसको आज भी जीएसटी में कवर नहीं किया गया है। पेट्रोल और ये जीएसटी में कवर है, इसका रेफरेंस मैं सेक्शन नाइन टू में दे दूँगा। पेट्रोल और डीजल ये, ये कवर है, नाइन टू सेक्शन लेवी का होता है, उसमें दे दूँगा मैं कि ये कवर है। बट ये जो लोग होते हैं जो महान पुण्य का काम करते हैं, तो उसको जीएसटी के बाहर रखा गया है। ये रेवेन्यू आज भी इस पर आज भी क्या लगता है, एक्साइज ड्यूटी लगता है। उसके साथ साथ सेल टैक्स, अल्कोहलिक कंटिन्यू, जो भी आपका आर्टिकल 66 है, 366 है, उसके अकॉर्डिंगली आज भी उन लोगों के लिए क्या किया जाता है, आज भी वो पुण्य का काम करते हैं, उसके लिए उनको एक्साइज ड्यूटी पे करनी होती है उस प्रोडक्शन पर। सर एक्साइज ड्यूटी कितना है? 40% एक्साइज ड्यूटी है भैया।
अगर सौ रुपए का दारू <clears throat> बियर वगैरह <clears throat> कुछ भी लो लो, wine standard word wine beer production करे हो सौ रुपए का, वन हंड्रेड रुपीज का, before that forty rupees you have to pay central government. Okay, central government. After that, after manufacturing hundred rupees, again twenty eight rupees pay to government. Which government? State government. इसलिए इतना स्ट्रांग रेवेन्यू वहाँ से आता है। सो उसको आर्टिकल 366 में यहाँ पर क्या किया जाता है, कवर किया जाता है। सो दोनों भी आराम से लेते हैं, मिल बांट के खाते हैं, पेट्रोल पर भी और यहाँ पर भी। सो ये हो गया आपका what is GST. GST क्या होता है? जीएसटी वैल्यू एडेड टैक्स, मैंने बोला आपको वैल्यू एडेड टैक्स होता है, किस तरह से वैल्यू ऐड की, वैल्यू ऐड हुई है। फर्स्ट एग्जांपल अगर आपने देखा है तो उसके अकॉर्डिंगली स्टार्टिंग में एग्जांपल दिया है कि वैल्यू एडेड टैक्स कैसे होता है। Then destination based consumption tax, जहाँ पर कंजम्पशन होगा वहाँ पर जीएसटी आएगा। Then comprehensive continue chain tax, input tax credit, इसका डिस्कशन मैं सेक्शन 16 में करने वाला हूँ आराम से। Input tax credit, then where burden final consumer, final burden tax का कंज्यूमर पर ही आता है। कैस्केडिंग इफेक्ट एलिमेंट क्या होता है? इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलता है हर एक जगह पर, इसके वजह से जो कैस्केडिंग इफेक्ट है वो क्या होता है, कम होता है। इसका भी एक्सप्लेनेशन दे दूँगा। Uniform structure of all over India, uniform structure है ऑल ओवर इंडिया में, उसका मतलब वन नेशन वन टैक्स। तो गाइज आज आपका बेसिक हो गया है कंप्लीट। किसी को कोई क्वेश्चन, किसी को कोई कंफ्यूजन, किसी को कोई दिक्कत, एनी वन। टॉपिक वन आपका हो गया है कंप्लीट, बेसिक डिस्कशन हो रहा है मेरे साइड से कंप्लीट। इसमें कोई कंफ्यूजन है, इसमें कोई, कोई भी आपको डाउट है तो मुझे कमेंट करो। इंडिया में पेट्रोल का प्राइस क्यों हाई हो रहा है, इसका मैं डिस्कशन करूँगा आपके लिए। चलो डिस्कशन कर दें, इंडिया में पेट्रोल का प्राइस क्यों हाई हो रहा है। गाइस क्वेश्चन आ रहा है इंडिया में पेट्रोल का प्राइस क्यों हाई हो रहा है, डिस्कशन कर रहा हूँ, समझो थोड़ी बात, आपके फायदे का है। <clears throat> पेट्रोल है, इस पेट्रोल पर, इस पेट्रोल पर फिलहाल कितने टैक्स लगते हैं पता है? एक्साइज टैक्स, पेट्रोल पर वैल्यू एडेड टैक्स, Dealer commission, dealer commission. Petrol की प्राइस गवर्नमेंट और इंडियन ऑयल को आती है, इंडियन ऑयल को आती है, इंडियन ऑयल को आती है twenty rupees per litre, twenty rupees to twenty five rupees per litre. इसका मैन्युफैक्चरिंग, इसको अगेन क्या कर दिया जाता है, इस पर ट्रीटमेंट किया जाती है, मतलब इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है, ओके, मैन्युफैक्चर करता है। तो इसको यहां पर क्या करते हैं, जब भी ये प्राइस रॉ मटेरियल है, पेट्रोल इंडिया में रॉ रॉ फॉर्म में आता है, ध्यान से सुनना, इंडियन ऑयल कंपनी के पास पेट्रोल रॉ फॉर्म में आता है। ओके, बफरिंग हो रहा है ना, तो थोड़ा सा लेट करो इसको, बफरिंग हो रहा है ना, ओके ओके, सो गाइस कैसे करें, बफरिंग हो रहा है, नेट का स्पीड शायद कम है आपका। हाँ sir, petrol diesel and petrol diesel नहीं कवर किए जीएसटी में, मगर अभी तक उसको नोटिफाई नहीं किया है, कवर किए सेक्शन नाइन टू में उसको कवर किया है, सेक्शन नाइन टू में उसको कवर किया है। ओके सो गाइज ये एक्साइज यहां पर लगती है। तो गाइज यहां पर देखो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट दस रुपए ऐड कर दो, पांच रुपए ऐड कर दो, पांच रुपए ऐड कर दिया, ये हो गया प्राइस थर्टी रुपीज, प्राइस हो गया थर्टी। इसमें मैन्युफैक्चर, इसमें क्या करना पड़ेगा हमें, ऐड करना पड़ेगा thirty percent excise, thirty percent excise वो ऐड करने के बाद हो गया चालीस रुपया, चालीस रुपया हो गया। चालीस रुपए के बाद इसका प्रॉफिट भी भाई ऐड करेगा मैन्युफैक्चरर, प्रॉफिट ऐड कर दिया उसने कितना, पांच रुपया, ये हो गया forty five rupee. Forty five rupees को ये क्या करेगा, सेल करेगा इसको, फोर्टी फाइव रुपीज सेल करेगा। जब भी ये डीलर से मैन्युफैक्चरर सेल करेगा तो फोर्टी फाइव रुपीज का सेल करते वक्त उसको क्या करना पड़ेगा, twenty percent again value added tax लगाना पड़ेगा उस पर, twenty percent again value added tax लगाना पड़ेगा। तो वो फोर्टी फाइव का ट्वेंटी परसेंट इंटू ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, ट्वेंटी परसेंट, इसमें नाइन रुपीज ऐड हो जाएगा, तो ये हो गया आपका फिफ्टी फोर रुपीज। ये वैल्यू एडेड टैक्स, ये जो है ना डीलर है ना, डीलर जो भी डीलर है इसको मिलेगा ये फिफ्टी फोर में, ये डीलर उसका दस रुपए ऐड करेगा, सिक्सटी फोर हो रहा है। फिर ये इस पर लगाएगा ट्वेंटी परसेंट टैक्स, पूरे प्राइस पर ट्वेंटी परसेंट टैक्स लगाए, मजा आ गया क्या, क्या यार मजा आ गया। यह मूवी नहीं थी शाहरुख खान सलमान खान की, ऐसे कैसे मजा आ गया तुम्हें? अभी तो स्टार्ट ही नहीं हुआ है, ये तो टेलर है। ओके, उसके बाद यहाँ पर ट्वेल्व रुपीज ऐड हो जाएँगे, sixty four plus twelve rupees कितना हो गया? इस तरह से जीएसटी, इस तरह से ये क्या होता है, इस तरह से ऐड किया जाता है, इस तरह से ये ऐड किया जाता है। इसके वजह से आज हंड्रेड रुपीज क्या किया जाता है, पेट्रोल का प्राइस है, बिकॉज ऑफ दिस। गाइस अगर ये जीएसटी में आता तो ये जो प्राइसिंग होती ना, हाइक नहीं होती, इतनी हाइक नहीं होती, जितना प्रॉफिट ऐड हो जाएगा उतना टैक्स ऐड हो जाएगा। ओके, तो इसके वजह से ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है इंडियन गवर्नमेंट के सामने। इंडियन गवर्नमेंट खुश है क्योंकि उनको सिक्सटी रुपीज रेवेन्यू मिलता है, सिक्सटी परसेंट यहां से। इंडियन गवर्नमेंट खुश है क्योंकि यहां से उनको सिक्सटी परसेंट रेवेन्यू मिलता है। मगर हम इसका डिस्कशन और करेंगे सेक्शन नाइन टू, याद रखना सेक्शन नाइन टू सेशन एट में हम आराम से डिस्कशन करेंगे। कल का क्लास आपका रहने वाला है टे, ओके ओके ओके, कल का क्लास कब रहने वाला है बोलो सर, बताओ कल कब डिस्कस करने वाले हो? शार्प एट पी एम, किसी को मत बताना, eight P M to ten P M. कल स्टार्ट करेंगे डेफिनेशन, डेफिनेशन और सप्लाई, डेफिनेशन एंड सप्लाई। ये डेफिनेशन और सप्लाई चलेगा आपका सिक्स डेज, उसके बाद देखेंगे क्लास कब तक खत्म हो जाएंगे, क्या रहेंगी। थर्टी डेज में जीएसटी कंप्लीट करवा दूंगा और टेन डेज में कस्टम कंप्लीट हो जाएगा। Okay, so guys good night, take care, bye bye. Reverification window open हो चुका है, अप्लाई करो। Yes yes VAT, yes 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 yes, reverification window open हो चुका है, अच्छे से स्टडी करो। आ, मैं मॉड्यूल से डिस्कशन नहीं करने वाला हूं, मॉड्यूल से बस आपको मैंने क्या पढ़ाया उसको मैं डिस्कस करूंगा। मॉड्यूल आपने पढ़ना है, मॉड्यूल के क्वेश्चन मैं करूंगा, सारा डिस्कशन करूंगा, चार्ट्स मैं खुद बनाऊंगा, चार्ट्स आपको लिख के दे दूंगा, क्वेश्चन आपको लिख के दे दूंगा। मेरे साइट यहां पर आने के बाद मेरा क्लास अगर ज्वाइन कर रहे हो या यहां पर आप ज्वाइन हो रहे हो यूट्यूब पर, तो उस सिचुएशन में आपने एक ही चीज ध्यान में रखना है, राइटिंग प्रैक्टिस। आप उनको राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। ओके, रीडिंग भी हो जाएंगी, राइटिंग भी हो जाएंगी। सो ये चीजें आपने ध्यान में रखना है। So guys okay okay okay, ठीक है। सो गाइज आज के लिए इतना काफी करते हैं। नोटिफाई क्यों नहीं किया, वो जीएसटी काउंसिल का डिसीजन है। नोटिफाई जीएसटी काउंसिल करेगा, वो सेक्शन नाइन टू में मैं डिस्कस करूंगा। अगेन इसका हेवी डिस्कशन है सेक्शन नाइन टू में। ओके, हेवी डिस्कशन नाइन टू में होगा। टेक केयर, बाय बाय। आज के लिए इतना काफी करते हैं। चलो गाइस।